दोस्तों ये बहुत बड़ा और एक कड़वा सच आप लोग बोल सकते हैं कि ज़िंदगी में बहुत कम लोग ऐसे हैं यार जो कुछ डिसाइड करते हैं और उसको अचीव कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उसके लिए आप लोगों को कंसिस्टेंसी बना के रखनी पड़ती है। बार बार आप लोग चीज़ों को ट्राई करते हो, बार बार आप लोग हार जाते हो, उसके बाद में फिर से आप लोगों को ट्राई करना है और अपने आप को डेली ये बोलना है कि कल फिर से शुरुआत करते हैं यार, आज हारे हैं मरे थोड़ी ना है, अभी तो हम जिंदा हैं। तो आप लोगों ने मूवी देखी ना कि अभी हम जिंदा हैं, तो वही वाली बात है यार, ज़िंदगी में अगर आप लोग जिंदा हो और आप लोग अपनी चीज़ों को सही डायरेक्शन में लेकर चल रहे हो और डेली आप लोग डिसिप्लिन के साथ में जो डिसाइड किया है वो काम आप लोग कर रहे हो, तो आप लोगों की मंजिल आप लोगों को मिल ही जाएगी। बस आप लोगों को टिके रहना है। जिस दिन आप लोग वहाँ से छोड़कर भागे ना, असलियत में हार उस दिन होगी। तो ये चीज़ मैं क्यों बता रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि अक्सर जब आप लोग किसी बड़े गेम की तैयारी करते हैं, आप लोग जब खासकर UPSC जैसे एग्जाम की तैयारी करते हैं, तो ये इतना पेशेंस आप लोगों को अपने अंदर लाना ही लाना पड़ेगा और जब तक वो पेशेंस नहीं आएगा तब तक चीज़ें ऐसे ही चलती रहेंगी। तो ये देखो थर्ड अटैम्प्ट में बंदा जो है वो सक्सेस हो गया, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस इसको भी और आपको भी। शानदार तरीके से चीज़ों को लेकर चलो और कभी भी गिव अप नहीं करना है, ठीक है। तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। आज है 6 जून, आज का INA यानी कि Important News Analysis, जिसको बड़े ही प्यार से हम लोग बैलेंस डाइट बोलते हैं, बहुत शानदार रहने वाला है। क्यों? क्योंकि बैलेंस होने वाला है यार काफ़ी कुछ इसके अंदर में। अलग अलग न्यूज़पेपर के वो इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आप लोगों के एग्जाम में आप लोगों को फायदा पहुंचाएंगे वो मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ। सबसे पहले तो आप लोग ये बताइए कि कल का दिन कैसा रहा आप लोगों का, और इसको बताने में कोई शर्म नहीं आनी चाहिए यार आप लोगों को। अगर अभी से आप लोगों ने शर्म करना स्टार्ट कर दी, अभी तो कुछ ज़िंदगी में ऐसा भी नहीं कि बहुत कुछ फोड़ दिया है, बहुत कुछ अचीव कर लिया है कि हर चीज़ों को लेकर शर्म आ रही है। शर्म किस चीज़ की कर रहे हैं? और वो चीज़ें जो आप लोगों की इंप्रूवमेंट के लिए पूछी जा रही है उससे शर्म कर रहे हो आप लोग। अपने आप को अगर आप लोगों को आईने में खड़ा कर कर देखना है और आप लोग उसको देखने के बाद में अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं ला पाते हैं कि यार ये इंसान ही ज़िंदगी में मेरे पाथ को आगे लेकर चलेगा, मेरे गोल को अचीव करवाएगा, तो अगर आप लोग उस इंसान से सही से बात नहीं कर पाते हैं, उस इंसान के साथ में दो मिनट बैठकर आप लोग कुछ सोच नहीं पाते हैं, तो आप लोग कभी ज़िंदगी में अपने टारगेट तक नहीं पहुंच पाएंगे। क्यों? क्योंकि उस इंसान को आप लोग टाइम नहीं दे रहे हैं जो ज़िंदगी में सबसे सबसे नहीं कह सकते बेहतरीन इंसान जो हमेशा आप लोगों के साथ रहता है ट्वेंटी फोर आवर, वो हैं आप लोग खुद। ज़िंदगी में इतना घुल मिल रहते हैं ना कि समझ में नहीं आता है क्या चल रहा है और कब दिन कहाँ निकल जाता है। बैठा करो यार, दस पंद्रह मिनट अपने आप को दिया करो, समझ में आएगा कि आप लोग क्या क्या कर सकते हो। अपने साथ में बैठा करो, कम से कम अपने आप को टाइम दिया करो। और यार देखो, कोई भी इंसान ना मशीन नहीं है कि वो आज सब कुछ हंड्रेड परसेंट अचीव कर रहा है। हर एक इंसान ना ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, पर लेकिन सबसे खतरनाक इंसान वही है जो फिर से अपने आप को उसी सिचुएशन में मैनेज कर कर लिया है। यानी कि यानी कि आज वो गिर गया पर कल फिर उसी हिम्मत के साथ में, उसी ताकत के साथ में आकर खड़ा हो गया सामने बंदा।
वो है रियलिटी में असली इंसान, वो खतरनाक है भाई साहब। और जो हार के बाद भी मुस्कुरा दे, उससे ज़्यादा तो मतलब नहीं, एक तरीके से खूंखार इंसान इस धरती पर नहीं है। यानी कि वो अपनी हार को भी इंजॉय कर रहा है भाई, उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा है एक तरीके से कि ये क्या चीज़ है, उसको ये पता है कि गोल अचीव करना है, भले कितनी हार क्यों ना आ जाए। तो ये चीज़ फील करनी स्टार्ट करनी पड़ेगी अंदर से। आज नहीं हुआ रोने बैठ गए, ये कल नहीं हुआ रोने बैठ गए, रोना नहीं है भाई, बहुत लंबी जर्नी है। और अगर डेली रोते रोते रहोगे इस तरीके से तो फिर कैसे काम चलेगा। तो उस चीज़ को भी इंजॉय करना स्टार्ट करो जिस चीज़ को लोग रोते हैं, और फिर देखो क्या शानदार तरीके एनर्जी अंदर से निकल कर आती है। ये रियलिटी बता रहा हूँ आप लोगों को। और ये चीज़ें कुछ ऐसी हैं जो ज़िंदगी में आप लोगों ने फील करना स्टार्ट कर दी ना, तो आप लोग खुद अपने आप को इस तरीके का इंसान पाओगे जो लोग दूसरे तो दूसरे, आप लोग खुद अपने आप को देखकर सरप्राइज हो जाओगे। बस थोड़ा सा टाइम देना स्टार्ट कर दो अपने आप को। सर कैसी बात कर रहे हो, टाइम ही तो नहीं मिलता, उसी ने तो खून पी लिया। टाइम नहीं मिलता है उसके लिए बड़ा ही शानदार सा ये एसएलवी प्लानर है, ये आप लोगों को मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग जा सकते हैं टेलीग्राम के ऊपर, इसको भरना स्टार्ट करो, अपने आप पर नज़र रखना स्टार्ट करो, किसी और के ऊपर नज़र मत रखो, ठीक है। तो पड़ोसा पड़ोसी पड़ोसन उनको छोड़कर, या फिर अपने कोई भी ऐसे इंसान को छोड़कर जिसके साथ में आप लोग बहुत ज़्यादा टाइम जो है व्यतीत करते हो, थोड़ा सा टाइम इधर निकालो। नहीं कहते <laughs> कुछ एक गाना नहीं है, मेरी जान किधर है देख तेरा हीरो इधर है। तो आप लोगों की ज़िंदगी का हीरो आप लोगों के पास में है यार, उसको थोड़ा टाइम दो, पूरे दिन भरो इसको, आप लोगों के पास में टाइम निकल कर आएगा। और फिर शाम को डेली अपने आप को रेट दो, तो फिर देखना आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आएगी। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो डिसिप्लिन लाने में आप लोगों को बहुत हेल्प करेगी। यकीन नहीं आता तो इंप्लीमेंट करके देखो, उसके बाद में आके बोलना कि सर फालतू की चीज़ बोल दी, कुछ भी तो नहीं थी वो। एक बार फिर बोलना, तब आएगा ज़िंदगी जीने का मज़ा, ठीक है। इसी के साथ में जो चीज़ें ज़िंदगी में आप लोग सोचते हो ना, वो चीज़ करने की कोशिश करो, उस चीज़ को आप लोग फील करने की कोशिश करो। जैसे एसएलवी फैमिली मेंबर है, इनके द्वारा बड़ी ही प्यारी सी एक बात लिखी गई कि सर मैं भी अर्णब भैया के जैसे आपसे बात करूंगी। यार देखो, आप लोग ना जब कुछ चीज़ें डिसाइड करते हो तो उस चीज़ों के बारे में थोड़ा सोचा करो, आप लोग क्या बनना चाहते हो उसको फील किया करो। कई सारे बच्चों ने अपने नाम के सामने IAS, आईपीएस या कुछ लिख रखा है, कमेंट बॉक्स में आंसर देते हैं जब, ठीक है, तो मुझे दिखता है कि हाँ ये बंदा जो है जिसने रियलिटी में अपने नाम के सामने कुछ लिख रखा है और वो रियलिटी में उसको फील कर रहा है, तो वो इंसान जो है वो दे, थोड़ा देर हो सकती है पर लेकिन वो अपने मुकाम पर जरूर पहुंचेगा। इस बात की मैं गारंटी देता हूं, अगर रेगुलरली आप लोग सिस्टमेटिक वे में चीज़ों को लेकर आगे चलेंगे। और अगर किसी को लग रहा है कि नहीं यार ये नहीं हो पा रहा है, अगर किसी को लग रहा है कि यार ये मेरे बस की चीज़ ही नहीं है, गलत जगह आ गए, तो छोड़कर यार वो काम देखो ना जो आप लोगों को सही डायरेक्शन में रिजल्ट देता है। उस चीज़ में लगे क्यों रहना है जिस चीज़ में आप लोगों का रिजल्ट ही नहीं आ रहा है, चार पाँच साल लगे हुए हैं फिर भी सर देकर नहीं लगे रहना है, इतना भी मोटिवेशन सही नहीं होता है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि यार ये चीज़ मेरे बस की है ही नहीं है और आप लोगों को लग रहा है इससे ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट कहीं और मैं दे सकता हूँ या दे सकती हूँ, तो फिर वहाँ पर ट्राई करो यार, एक से एक फील्ड पड़े हुए हैं पर लेकिन अपने टाइम को, अपनी कैपेबिलिटी को यूटिलाइज करने की कोशिश करो सिस्टमेटिक वे में, तभी आप लोग सही जगह पहुंच पाओगे। और कभी भी ट्रांजिशन, कभी एक जगह से दूसरी जगह अगर शिफ्ट होना है ना आप लोगों को, तो हमेशा अपनी चीज़ों को इस तरीके से लेके चलो कि ऐसा नहीं कि आज ये बंद कर दिया कल को दूसरी चीज़ स्टार्ट कर दी। ट्रांजिशन के फेज में रखो। जॉब से अगर आप लोगों को मान लीजिए प्रिपरेशन में शिफ्ट होना है तो पहले अपने आप को प्रिपरेशन में डालने की कोशिश करो दो तीन महीने जॉब के साथ साथ में, तभी आप लोग वहां पर उस पर शिफ्ट हो पाओगे। एक दिन में चाहोगे सब कुछ हो जाएगा तो वो नहीं हुआ करता यार, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है।
ये जो आर्टिकल था ट्राइबल कम्युनिटी वाला, इसके अंदर में दो आर्टिकल इंक्लूड कर कर ये कल डिस्कस नहीं हुआ था आप लोगों का, आज डिस्कस किया जाएगा बहुत ही बेहतरीन तरीके से। कई सारी और भी चीज़ें इसके अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ में हम लोग सारी चीज़ डिस्कस करेंगे। मतलब बहुत ही बेहतरीन तरीके से बहुत सारी बातें आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। इसी के साथ में और भी कई सारे बेहतरीन आर्टिकल आप लोगों के सामने आएंगे, तो टकटकी लगाकर देखना ताकि सारी चीज़ें आप लोगों के माइंड में क्लियर हो, तभी आप लोग हर एक चीज़ को जो है वो इंजॉय कर पाओगे। लेक्चर की पीडीएफ दो जगह से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, एक तो यहाँ पर एप्लीकेशन के ऊपर में यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी, और दूसरा टेलीग्राम के ऊपर जो अभी आप लोगों को दिखाया एसएलवी प्लानर, यहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। दोनों जगह से आप लोगों को मिल जाएगी। और सीरियस अगर हो आप लोग एग्जाम को लेकर तो यहाँ पर कुछ क्लासेस भी चलती हैं आप लोगों के लिए। अगर लग रहा है कि उनसे उनका पार्ट बनकर आप लोगों को आगे लेकर चलना है तो यहाँ पर भी आप लोग कनेक्ट हो सकते हो। अभी आप लोगों की UPSC क्लासेस होनी है, ये स्टार्ट होंगी फिफ्टींथ ऑफ जून से। सी सेट की जो होंगी ट्वेंटी ऑफ जून से, CDS का बैच चल रहा है। और अगर आप लोग चाहते हो कि एक तरीके से कई सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर EPFO के लिए लास्ट में आके वो करना है हम लोग को, तो इसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पर। पर लेकिन एक बात ध्यान रखना है, यहाँ पर जो भी बच्चा यहाँ पर ज्वाइन कर रहा है, कई सारे बच्चे क्या कर रहे हैं, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट बस दे दे रहे हैं, क्योंकि उनको सोच रहे हैं कि यहाँ पर ये जो कोर्स है वो सेकंड जुलाई को खत्म होने वाला है, और फिर क्या कर रहे हैं UPSC वाले कोड में Veer कोड लगाकर यूज कर ले रहे हैं, ठीक है। तो यार देखो इसमें कोई गड़बड़ नहीं है, बट हाँ ये है कि जो भी आप लोग कर रहे हो उसको सोचो, ऐसे नहीं कि बस फ्री में पैसा बर्बाद किया जाए, अपना उसमें एफर्ट भी फिर आप लोगों को डालना है, ठीक है। अभी यहाँ पर आप लोगों ने देखा मैक्सिमम कोर्स जो है वो वाइंड अप हो रहे हैं अभी यहाँ पर आप लोगों के लिए। जैसे आप लोगों का आज या फिर कल में आप लोगों का जो है industrial relation and labour laws का भी कोर्स जो है वो वाइंड अप हो जाएगा। इसी के साथ में अकाउंट का कोर्स भी जो है वो वाइंड अप हो रहा है। इसी के साथ में आप लोगों का मैथ्स का कोर्स वाइंड अप हो चुका है। और भी सारे कोर्स जो है एक दो दिन में आप लोगों के जो बोला था ना फर्स्ट वीक में वो वाइंड अप हो जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों के साथ में कमिटमेंट किया था। तो यहाँ पर कुछ लेक्चर्स बचेंगे आप लोगों के, वो एक एक दो दो, तो उनको आप लोग देखते रहना। बाकी प्रैक्टिस के सेशन आने स्टार्ट हो जाएंगे, उनको आप लोग फिर इंजॉय करना, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा पर्सनल है, चाहो तो कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हो और चाहो तो इसके बारे में सोच सकते हो, पर लेकिन इसको वैसे मत जाने देना, एटलीस्ट सोचना इसके बारे में जरूर। आज की डेट में अपने आप को शीशे के सामने ले जाकर खड़ा करो और अपने पूरे शरीर को ऊपर से नीचे तक देखो। मतलब ये देखो कि आप लोगों के शरीर में क्या क्या बीमारी है। आंखों पर चश्मा है, स्किन पर कोई प्रॉब्लम है, इसी के साथ में थायराइड की प्रॉब्लम है, ओबेसिटी यानी कि मोटापे की प्रॉब्लम है, या फिर कोई और दिक्कत देखने को मिल रही है आज की डेट में। तो हर एक इंसान को कोई ना कोई दिक्कत जरूर मिल जाएगी, ठीक है। अगर मैं भी बताऊं तो आज की डेट में आंखों पर चश्मा लगा हुआ है, नॉर्मल सी चीज़ें यहाँ पर। ये एक टाइम पर ऐसा था कि मुझे गर्व था कि यार मेरी आंखों पर चश्मा नहीं है, ठीक है। पर कई बार ऐसा भी लगता था जो चश्मा लगाते थे कि मैंने कहा वाह स्मार्ट लगता है चश्मा लगा के <laughs> मुझे भी चश्मा कम से कम लगाना चाहिए। मेरा रूममेट था एक्चुअली, वो चश्मा लगाया करता था, तो मैंने कहा बड़ा स्मार्ट लगता है। पहली बार मैंने कहा गाँव में से जो लोग होते हैं, गाँव में चश्मे अब तो दिखने लगे हैं, पहले गाँव में चश्मे नहीं दिखते थे, ठीक है। तो किसी को चश्मे लगाते हुए देख के ना अलग सा एक अफेक्शन सा होता था। मैंने कहा वाह यार कितना स्मार्ट लग रहा है। अब ये नहीं पता था कि मजबूरी है सामने वाले की <laughs> दादाजी चश्मा लगाते थे तो वो एक अलग चीज़ है, पर अपनी उम्र का कोई चश्मा लगाए तो मैंने कहा स्टाइल मार रहा है लड़का है, तो वाली बातें हैं। पर लेकिन सोचो, ये प्रॉब्लम मैं डिस्कस कर रहा हूँ आप लोगों से हमारी कम्युनिटी के बारे में।
अगर कोई प्रॉब्लम आज के डेट में उन लोगों को होने लगे जिसके पास में इसका कोई प्रॉपर सोल्यूशन नहीं है, तो उस इंसान के साथ में क्या किया जाए। मैं बात कर रहा हूं ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में। हमारे पास में आज के डेट में आसपास में, हमारे गांव में, हमारी तहसील में, हमारे डिस्ट्रिक्ट में दुनिया भर के डॉक्टर मिल जाते हैं जिसके पास में एक मिनट में जाकर हम लोग अपना इलाज करवाते हैं। पर इन रियलिटी में जब आप लोग ग्राउंड लेवल पर देखोगे तो ट्राइबल कम्युनिटी ये बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जो आज की डेट में फेस करती हुई नजर आ रही है और इनके बारे में लोग जो है वो अक्सर डिस्कस भी नहीं कर रहे हैं, इसको अनदेखा टॉपिक करके साइड में कर दे रहे हैं। तो हम इसी टॉपिक के बारे में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। क्या क्या डिस्कस करेंगे आप लोगों को मैं बताऊंगा कि देश की पांचवें नंबर की अर्थव्यवस्था होते हुए भी हम लोग ट्राइबल कम्युनिटी को कहां पर लेकर चल रहे हैं, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। आज की डेट में डिजिटल इंडिया प्रोग्राम की बात करते हैं, पर ट्राइबल कम्युनिटी कहां है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। आज की डेट में हम लोग बात करते हैं इकोनॉमी और जियोपॉलिटिक्स के बारे में, ग्लोबल लेवल पर इंडिया की ग्रोथ के बारे में। हर एक लेवल पर हम लोग अपना डंका बजाते हैं कि वाह क्या इंडिया परफॉर्म कर रही है, चांद से लेकर मंगल ग्रह तक हम लोग पहुंच चुके हैं, पर लेकिन क्या इन रियलिटी में हम लोग अच्छी चीजों को सही डायरेक्शन में लेकर चल रहे हैं और सब चीजों को साथ में लेकर चल रहे हैं? यानी कि जो नारा है सबका साथ सबका विकास, क्या हम लोग उस पैटर्न पर अभी खरे उतर रहे हैं? तो ये सोचने वाली बात है। यहां पर मुद्दा क्या है, अगर मैं आप लोगों को बात करूं आज के डेट में, आज की डेट में अनएम्प्लॉयमेंट एक सबसे बड़ा इशू है जिसके बारे में हम लोग बात करने के लिए तैयार है ही नहीं है। यानी कि समझना आप लोग, ये एक ऐसा मुद्दा है जिसको इग्नोर करते हैं सरासर। आज की डेट में बहुत सारी महिलाएं सेक्सुअल असोल्ट फील करती हैं, कहीं पर काम करने जाती हैं। आज़ादी के 75 साल होने के बाद भी हम लोग महिलाओं को सुरक्षा प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं कि वो नाइट में जाकर शिफ्ट कर सकें, ये कंडीशन देख सकते हैं। और तो छोड़ो यार, ओलंपिक खिलाड़ियों को ले लो, उन्होंने खुद ने सेक्सुअल असोल्ट के अपने बारे में बताया कि हमको ये प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है। एक नॉर्मल लड़की को तो आप लोग एक बार को वही एक तरीके से ना काउंट भी नहीं कर रहा है कोई, एक ऐसी प्लेयर जिसको इंटरनेशनल लेवल पर रिकॉग्नाइज किया जा रहा है उसको भी ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो सोचो कितनी बुरी कंडीशन आज की डेट में देखने को मिलती है। क्लाइमेट चेंज एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आज की डेट में दुनिया जूझ रही है। आज की डेट में नई महामारियां आ रही हैं, जैसे जूनोटिक बीमारी, ये देख सकते हैं। ये सारी की सारी चीजें जो हैं हम लोग फील कर रहे हैं कि हाँ हमारे सर पर आकर बैठ चुकी हैं, पर लेकिन फिर भी देखो तो इतना ग्रेविटी में लेकर सोल्यूशन नहीं निकाल रहे हैं। सिलेक्शन हो नहीं रहा एग्जाम में, पर फिर भी चीजों को इग्नोर कर रहे हैं, फिर भी डिसिप्लिन में आने के लिए तैयार नहीं है, फिर भी अपने काम पर फोकस करने के लिए तैयार नहीं है। एक बच्चा कह रहा है कि सर कुछ दिनों से लेक्चर नहीं देख पा रहा था, कुछ इशू आ रहे थे जिसकी वजह से लेक्चर नहीं देख पा रहा था। अगर आप लोग लेक्चर छोड़ के जा रहे हो ना, आप लोग लेक्चर बेशक छोड़ो, पर लेकिन जो लेक्चर छोड़ रहे हो ना उस टाइम में अगर इससे ज्यादा कोई प्रोडक्टिव काम कर रहे हो तो आप लोग लेक्चर जरूर छोड़ दो। मतलब अगर इस पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में जिसमें आप लोग लेक्चर देखते हो इतना ही टाइम अगर कहीं और देकर इससे अच्छा रिजल्ट आप लोग लेकर आ रहे हो तो इस लेक्चर को बिल्कुल मत खोलो। पर लेकिन अगर आप लोग इतना प्रोडक्टिव रिजल्ट नहीं लेकर आ पा रहे हो कि आप लोग कि यहाँ पर इस लेक्चर को छोड़कर आप लोग वहां पर इतना अच्छा काम नहीं कर पा रहे हो, तो फिर इस लेक्चर को छोड़ के आप लोग अपने साथ में अन्याय नहीं कर रहे हो। तो आप लोग खुद सोचिए इसके बारे में। तो ये चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए क्या सही है और क्या गलत है। जब तक इसके बारे में नहीं सोचोगे तब तक अच्छा रिजल्ट नहीं आने वाला है।
दोस्तों ट्राइबल कम्युनिटी में ये ऐसी मेन इशू हैं जिनके ऊपर बात न करें तो ट्राइबल कम्युनिटी यहाँ पर धरती पे से खत्म होती नजर आएगी। पहला है मैलनरिशमेंट, यानी कि कुपोषण का शिकार। आज की डेट में उनको प्रॉपर खाना नहीं मिल पाता है। आप लोगों को पता है डेवलपमेंट के नाम पर हम लोगों ने बहुत सारे जंगल जो है वो काट डाले हैं आज की डेट में, जिसकी वजह से उनको प्रॉपर ना तो खाना मिल पाता है, ना ही उनको ढंग की रहने की जगह मिल पाती है, और पोल्यूशन इतना ज़्यादा है जिसकी वजह से उनको प्रॉपर एक अच्छा इन्वायरमेंट भी नहीं मिल पाता है। कम्युनिकेबल डिजीज, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो कि एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलती हैं। एक ट्राइबल कम्युनिटी में लग जाए तो आज के डेट में सोचो सोचो जो आज के डेट में हम लोग बीमारी कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन के बारे में, वो ट्राइबल कम्युनिटी के लिए लग जाए तो उनको तो कोई इंजेक्शन भी नहीं दे रहा है, उनको तो कोई यहाँ पर डोज भी नहीं दे रहा है, तो उनकी क्या हालत होगी। तो हमारी ये बीमारी जो है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकती है उन लोगों के लिए। ऊपर से साफ सफाई इतनी रहती नहीं है, उसकी वजह से और दिक्कतें देखने को मिलती है। लिमिटेड हेल्थ केयर एक्सेस मिल पाती है, ये सबसे बड़ी समस्या है। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज खतरनाक है, सुनना आप लोग सुनकर हैरान हो गए। अभी एक स्टडी में पता चला है कि तेरह प्रतिशत ट्राइबल एडल्ट, यानी कि जो नवयुवक है तेरह प्रतिशत, वो डायबिटीज के शिकार हैं भाई साहब। पच्चीस परसेंट को हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी है। ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में बात कर रहा हूं, ये मैं ये नॉर्मल इंसान के बारे में बात नहीं कर रहा हूं। ट्राइबल कम्युनिटी के जो एक तरीके से मधुमेह होता है, ये डायबिटीज जिसको हिंदी में समझना है, और हाई ब्लड प्रेशर उच्च रक्तचाप जिसको आप लोग बोलते हो, तो ये बीमारी आज की डेट में आप लोग यहां पर समझ सकते हो। इसी के साथ में इसके ऊपर तो स्टार लगा लेना आप, देखना यहां पर सुनकर आप लोग हैरान हो गए। बहत्तर प्रतिशत जो मैन है जो पंद्रह से लेकर चौवन साल के बीच में आते हैं वो तबैको का यूज करते हैं। नॉर्मल इंसान छप्पन प्रतिशत है ओनली, यानी कि बहत्तर प्रतिशत यहां पर इतने सारे लोग जो हैं, मतलब ये समझो कि आप लोग अट्ठाईस प्रतिशत को छोड़कर मैक्सिमम सब तबैको का इस्तेमाल करते हैं। अगर बात करूं पचास प्रतिशत अल्कोहल यानी कि दारू कंज्यूम करते हैं। नॉर्मल इंसान थर्टी परसेंट है जो कि नॉन ट्राइबल है रेस्पेक्टिवली अगर आप लोग देखोगे तो ये खतरनाक लेवल की प्रॉब्लम है आज के डेट में अगर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में मैं आप लोगों से यहां पर बात करूं तो इसलिए जरूरी है कि उनके सामने हम लोग कुछ ऐसी चीजें लेकर जाएं ताकि सॉल्यूशन निकल सके। चैलेंजेस क्या क्या हैं अगर मैं आप लोगों से बात करूं, सुनकर आप लोग हैरान होंगे। अगर देखा जाए उनके पास में रहने के लिए कोई घर नहीं है, पहनने के लिए कोई कपड़ा नहीं है, डॉक्टर की फैसिलिटी आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगी, कहीं कनेक्टिविटी नहीं है अगर उनको कहीं जाना पड़ जाए, अफोर्डेबल फाइनेंशियल उनके सामने कोई सर्विसेज नहीं है आज की डेट में, ठीक है। कल्चर सेंसिटिव, लैंग्वेज सेंसिटिव, हम उनकी बातें भी नहीं समझ पाते हैं। जारवाहा कम्युनिटी के साथ में जो कि आज की डेट में देखने को मिलती है, सेंटिनलीज कम्युनिटी जो कि आज की डेट में अंडमान निकोबार वाले एरिया में देखने को मिलती है। जारवा तो फिर भी ठीक है थोड़ा बहुत, सेंटिनलीज कम्युनिटी है जो अंडमान निकोबार वाले एरिया में पाई जाती है। सर्च करना जाकर आप लोगों को देखने को मिलेगा, उनकी लैंग्वेज तक नहीं समझ पा रहे हैं आज की डेट में हम लोग। उनको कोई भी जो इसेंशियल सर्विसेज जो है उनको मिल नहीं पाती है। सोचो कोविड नाइन्टीन के डोज तक नहीं मिले पर बीमारी पहुंची कोविड नाइन्टीन में आदिवासियों तक भी, ठीक है। फंडिंग जो है हम लोग प्रॉपर एलोकेट करते नहीं है उनके लिए, क्योंकि हमारी खुद की नॉर्मल इंसानों की जिंदगी सही से नहीं चल रही है, इनको इंप्लीमेंट नहीं मिल रहा है, इनको एजुकेशन नहीं मिल पा रही है, सिस्टमेटिक में हेल्थ की सर्विस नहीं मिल पा रही है। कोविड नाइन्टीन ने सारी जो एक तरीके से ना नहीं कहते सारे नहीं कहते कि ढके हुए सारे ढोल उखाड़ दिए कोविड नाइन्टीन ने। हेल्थ की कितनी चरमराती व्यवस्था है हमारी वो सबके सामने ले जाकर रख दी। तो इसलिए जरूरी है इस एरिया पर हम लोगों को काम करना, वरना दिक्कतें देखने को मिलेगी। क्या कोई काम नहीं किया है हम लोगों ने? ऐसी बिल्कुल नहीं बात कि हमने काम नहीं किया है, काम किया पर उस तरीके से नहीं किया जिस तरीके से होना चाहिए। जैसे देख लो आप लोग, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है हेल्थ के ऊपर, बहुत डिटेल में आगे डिस्कस करूंगा ट्राइबल कम्युनिटी का इशू पूरा। 2018 में एक्सपर्ट कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी ministry of health and family welfare के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के साथ मिलकर, और फर्स्ट कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट निकल कर आई इस पर्टिकुलर एरिया में। उसके बाद में यहां पर चीजें कि हाँ थोड़ा कुछ सुधारेंगे, ठीक है। इंप्लीमेंट करना यूनिवर्सल हेल्थ एश्योरेंस ताकि नेशनल हेल्थ पॉलिसी उन तक भी पहुंच सके। यूटिलाइज करना आरोग्य मित्रा जो ट्रेनिंग होते हैं ट्राइबल कम्युनिटी यूथ को और आशा वर्कर के साथ में कनेक्ट किया जाए, इनको भी फाइनेंशियल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराया जाए। कहीं ना कहीं एसटी जो हेल्थ कार्ड होता है उसके थ्रू यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाए, जैसे नॉर्मल इंसानों का इंट्रोड्यूस करते हैं। इसी के साथ में ट्राइबल मलेरिया एक्शन जो प्लान है और इसी के साथ में ट्राइबल डोमिनेटेड जो डिस्ट्रिक्ट है उनके ऊपर अलग से फोकस दिया जाए, ये रिकमेंडेशन है। <laughs> मतलब इस रिपोर्ट ने ये सारी बातें सुनने के बाद में बोला कि ये चीजें इंप्लीमेंट कर दो, ये ऐसा नहीं कि ये मिल गई है इनको, ये रिकमेंडेशन है। आप लोग सोच सकते हैं हमारे देश में अगर बात करूं 2002 में एक अमेंडमेंट किया गया था, 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, कि बच्चों को 6 से लेकर 14 साल के बच्चों को free and compulsory education provide कराओ 2002 में। 2009 में उसके ऊपर जाकर कानून बना, अब तक भी ढंग से चीजें इंप्लीमेंट नहीं होती है जगह तो। तो सोचो यहाँ तो रिकमेंडेशन देंगे कब तक कब इंप्लीमेंट करेंगे, जबकि वो मांग भी नहीं रहे, हम खुद ही दे रहे हैं उनको, मांगने वालों को नहीं मिल रही है चीजें। न्याय मांग रहे थे पहलवान, आप लोगों ने देखा कितने लंबे समय तक जद्दोजहद चलती रही यहाँ पर, ठीक है, कितने लंबे समय से जद्दोजहद चल रही थी, ठीक है। तो ये कंडीशन समझ सकते हैं। और ये तो मांग भी नहीं रहे हैं ट्राइबल कम्युनिटी वाले, ये तो प्रोटेस्ट भी नहीं कर रहे हैं आके हमको ये सारी चीजों, तो इनको तो बस आ गई है रिपोर्ट, देख लेंगे जब जरूरत पड़ेगी, ठीक है। आप लोग देखो थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन महिलाएं मांग रही हैं दो हजार आठ से, आज तक नहीं दिया भाई साहब। तो जो मांग रहे हैं उनको नहीं मिल रहा है, जो मांग ही नहीं रहे उनको तो क्या ही देगा यार, सोच लो आप लोग यहाँ पर, ठीक है। इसी के साथ में स्ट्रेंथन करना होम बेस जो न्यूबॉर्न और चाइल्ड केयर के बारे में बात की जा रही है, food security integrated child development scheme के तहत इनको प्रोवाइड कराना, ट्राइबल हेल्थ इंडेक्स तैयार करना, ठीक है, नेशनल ट्राइबल हेल्थ काउंसिल एक एपेक्स बॉडी, ये सारी बातें बोलेगी। पर लेकिन वही है, करनी और कथनी में डिफरेंस नजर आता है, कितनी हो गई है देख लेना, मुझे बता देना दो चार काउंट करके अगर हो गई है तो यार, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो देखते हैं कितनी चीज़ें हो रही हैं और कितनी नहीं हो रही हैं। अब यहाँ से आगे जो मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा, एक तो टॉपिक कवर करूंगा पूरा, ठीक है, उस टॉपिक के साथ साथ में आसाम से, आसाम में मेघालय से रिलेटेड वो टॉपिक आप लोगों का, ठीक है। तो उस टॉपिक के साथ साथ में आप लोगों को पूरा ट्राइबल जो इशू भी आप लोगों में समझाता हुआ चलूंगा। तो यानी कि ये दो आर्टिकल आप लोग यहाँ पर हो जाएंगे, जिससे कि आप लोगों के माइंड में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, उसमें पूरा डिटेल में डिस्कस करूंगा ट्राइबल कम्युनिटी वाला इशू, ताकि आप लोग अच्छे से चीजों को अंडरस्टैंड कर सको, ठीक है। दोस्तों इस आर्टिकल में मैं आप लोगों से बात करूंगा नॉर्थ ईस्ट के एक राज्य जिसका नाम है मेघालय की। नॉर्मली आप लोगों ने सुना होगा, सुना क्या इसके बारे में तो आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं वहाँ पर कई बार कई सारी चीज़ों को लेकर प्रोटेस्ट होते रहते हैं। कई बार कई सारी यहाँ पर जो कम्युनिटी पाई जाती हैं उनको ये लगता है कि यार हमारा ना अलग राज्य होना चाहिए, हमारी एक अलग से आइडेंटिटी होनी चाहिए। अगर यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करूँ मेघालय के बारे में, तो मेघालय में भी आप लोग कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिलेगा आज की डेट में। नज़ारा क्या है वो नज़ारा आप लोगों को बताएंगे ये तीन पर्टिकुलर एरिया। एक का नाम है यहाँ पर गायरो, दूसरे का नाम है खासी और तीसरे का नाम है जैंतियाज।
ये पर्टिकुलर ट्राइबल कम्युनिटी के हिली एरिया आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जिसके बेस पर मेघालय को डिवाइड किया गया है। मेघालय के अंदर जो ये आर्टिकल मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ, ये है खासी जो पर्टिकुलर एरिया है उनके बारे में। उनका ये मानना है कि यार जब हम लोगों ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, ये एक ऐसा शब्द है जो कि आप लोगों ने कई बार पहले भी सुना होगा, जब भी हम आर्टिकल 370 के बारे में बात करते हैं तो ये शब्द ऐसा है, इसके बिना जो है बात होती नहीं है। रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हो रहा था तो दो पार्ट में ये डिवाइड हो गया। एक साइड में आ गया इंडिया और दूसरी साइड में आ गया पाकिस्तान। हालांकि पाकिस्तान भी अकेला नहीं था, एक साइड में आप लोगों को बांग्लादेश देखने को मिला और एक साइड में पाकिस्तान। जो यहाँ पर बांग्लादेश था उसको आप लोग ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे और जिसको पाकिस्तान बोलते हैं उसको हम लोग वेस्ट पाकिस्तान बोला करते थे। इतनी तो ये एक नॉर्मल बात होगी। अभी यहाँ पर फंडा क्या है, जब यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन के बारे में हम लोग बात करते हैं तो ये एक ऐसा रीजन है जो कि अपने आप को इंडिपेंडेंट रखना चाहता था। ना तो चाहता था ये पाकिस्तान में जाकर मिले और ना ही इसको पसंद था कि ये बांग्लादेश में जाकर मिले, सॉरी इंडिया में जाकर मिले, यानी कि पाकिस्तान के पार्ट हो गए ना बांग्लादेश और पाकिस्तान, तो बेसिकली ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान। तो इंडिया और पाकिस्तान के बारे में हम लोग जब बात करते हैं तो जम्मू एंड कश्मीर वो है इंडिपेंडेंट रहना चाहता था। तो राजा हरि सिंह के द्वारा अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया गया। तो पाकिस्तान ने यहाँ पर अटैक कर दिया, डायरेक्टली अटैक नहीं किया, एक तरीके से जो लोकल कम्युनिटी होती है उनको साथ में लेकर, ये एक तरीके से ट्राइबल अटैक भी आप लोग इसको बोल सकते हो एक तरीका। तो यहाँ पर हरि सिंह को लगा कि अब जो है जान फंस गई, तो उनके द्वारा तुरंत जो है हमारी कंट्री में यानी कि इंडिया से मदद मांगी गई। तो यहाँ पर उस टाइम पर बोला गया कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करो पहले। इसका मतलब ये था कि अब हम तुमको मदद देंगे, इसका मतलब ये है कि तुम इस पर साइन कर दोगे तो जम्मू एंड कश्मीर जो है वो हमारा पार्ट है और हमको उसको प्रोटेक्ट करने का पूरा अधिकार है। तो यानी कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर जो साइन हुआ उस टाइम पर, तो इसको लेकर भी कई सारे विवाद हैं कि यहाँ पर प्रेशर डालकर इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन लिया गया इंडिया के द्वारा। तो बहुत सारी ऐसी बातें आप लोगों को देखने को मिलती है। पर प्रेजेंट टाइम पर जो सबसे इंपॉर्टेंट सिचुएशन है वो ये है, अगर आप लोग यहाँ पर इसको समझना चाहते हैं कि ऐसे ही कई सारे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो हैं वो कई सारे एरिया के साथ में साइन किए गए थे। तो अभी यहाँ पर ये चाहते हैं कि वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में जो भी हम लोगों ने उस टाइम पर डील रखी थी, जो साइन किए गए थे, उसको फिर से रीविजिट किया जाए और जो भी वहाँ पर उस टाइम पर बातें थी वो अब फिर से मॉडिफाइड की जाए यहाँ पर, ताकि इनको और ज़्यादा पावर मिल सके। इसके चलते अभी मेघालय के अंदर में यहाँ पर मीटिंग बुलाई गई है कि यार देखो घर की बात है, घर में ही सुलझा लेते हैं, बाहर जाकर कर रहे हैं क्या है, तो अपने आप आपस में बैठकर बात कर लेते हैं, दो भाइयों की लड़ाई है तो उसको सुलझा लेते हैं। तो अभी यहाँ पर जो खासी जो डोमेन वाले एरिया के जो लोग हैं वो यहाँ पर चाह रहे हैं कि लगभग सेवन डेकेड पहले, यानी कि लगभग सत्तर साल पहले यहाँ पर जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो साइन किया गया था उसको रीविजिट किया जाए। और यहाँ पर ये चाहते हैं कि एक तरीके से एक फेडरेशन ऑफ खासी स्टेट जो है वो यहाँ पर फॉर्म किया जाए।
मतलब क्या है? मतलब यहाँ पर एक ही एक तरीके से थोड़ी बहुत अपनी डिसीजन मेकिंग पावर ये चाहते हैं। अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं, जहां से आप लोग ये कई बार क्वेश्चन भी एग्जाम में बनते हैं और शायद आप लोगों को कईयों को इसके बारे में पता भी होगा। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि आज की डेट में ऐसा नहीं है कि हमारी कंट्री में आर्टिकल 370 ही एक ऐसा स्पेशल आर्टिकल था जो कि जम्मू एंड कश्मीर के लिए हम लोगों ने यहाँ पर प्रोवाइड करा रखा है। कई सारे स्पेशल प्रोविजन आप लोगों को अलग अलग राज्य के लिए भी हमारे देश में देखने को मिल जाते हैं और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। ये अक्सर स्टेट पीसीएस के अंदर तो कई बार मैच करने के लिए भी आ जाते हैं। जैसे कि अगर आप लोगों से बोला जाए तो ये सारे के सारे आर्टिकल आप लोगों को आप लोगों को आर्टिकल 371 के अंदर देखने को मिलेंगे। 371, 371, 371 यानी कि सारा प्रोविजन जो है वो 371 के अंदर में है, पर लेकिन इनको अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। जैसे कि 371 ए के अंदर आप लोगों को नागालैंड देखने को मिलेगा, 371 बी के अंदर आप लोगों को आसाम, सी के अंदर मणिपुर, इसी के साथ में अगर आप लोग इधर आएंगे डी के अंदर आंध्र प्रदेश। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर नंबरिंग देख सकते हैं। ई के अंदर आंध्र प्रदेश हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा मिजोरम हो गया, इसी के साथ में जी के अंदर में, और यहाँ पर आप लोगों को 371 एफ के अंदर में सिक्किम, एच के अंदर में अरुणाचल प्रदेश, और यहाँ पर ये हैदराबाद और कर्नाटका, ये 371 जे, और 371 जो यहाँ पर मेन 371 है वो महाराष्ट्र और गुजरात के बारे में बात करता है। अब कईयों को यहाँ पर एक कंफ्यूजन हो गया यार 371 डी में भी आंध्र प्रदेश लिखा हुआ है, 371 ई में भी आंध्र प्रदेश लिखा हुआ है, मतलब ये तो गलती से प्रिंट हो गया यार, गलती से प्रिंट नहीं हुआ है, ये इसका पार्ट है। 371 जो डी आंध्र प्रदेश वाली बात यहाँ पर की जा रही है, इसका मतलब है कि कुछ यहाँ पर जो स्पेशल प्रोविजन है वो आंध्र प्रदेश स्टेट से रिलेटेड है, यानी कि आंध्र प्रदेश राज्य से रिलेटेड है। पर 371 जो ई है यहाँ पर ये ये बात करता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि आंध्र प्रदेश के अंदर जो स्टेब्लिश की गई उससे रिलेटेड स्पेशल प्रोविजन यहाँ पर रखे गए हैं। ये सारी की सारी जो चीजें यहाँ पर दी गई हैं स्पेशल प्रोविजन के तहत, यहाँ पर ये एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो टेम्परेरी तौर पर है। ये स्पेशल प्रोविजन टेम्परेरी रहते हैं जो यहाँ पर आप लोगों को पार्ट जो हमारे संविधान के अंदर जब आप लोग जाओगे तो 21 के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ये चीजें नजर आती हैं। देखिए होता क्या है, कई सारे लोग जो है उनका अलग अलग नेचर होता है, तो अगर उनको साथ में रखना है तो उनको थोड़ा सा सपोर्ट प्रोवाइड कराना है ताकि चल कल को चलकर कोई दिक्कत यहाँ पर न देखने को मिले। तो इसलिए यहाँ पर कुछ कुछ प्रोविजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जो कि यहाँ पर स्पेशल प्रोविजन आप लोगों के सामने निकल कर आ रहे हैं। अभी हम लोगों ने यहाँ पर जो बातें की है पर्टिकुलर एरिया के बारे में हम लोगों ने बातें की, तो यहाँ पर आप लोगों को नॉर्थ ईस्ट का आसाम, नागालैंड देखने को मिल रहा है, मणिपुर है यहाँ पर, सिक्किम भी है। इसी के साथ में अगर आप लोग यहाँ पर बात करेंगे और दूसरे राज्य हैं जैसे कि अरुणाचल प्रदेश हो गया, पर लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी आप लोगों को मेघालय देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसी के चलते यहाँ पर ये चाह रहे हैं कि कुछ स्पेशल प्रोविजन जो है हमको भी यहाँ पर दिया जाए यार।
किसके बेस पर इनके द्वारा बोला गया? इनके द्वारा बोला गया जब 371 ए के अंदर में जो नागा कम्युनिटी है उनको आप लोग स्पेशल प्रोविजन दे सकते हैं, तो फिर खासी कम्युनिटी में क्या ऐसी दिक्कत है कि आप लोगों के गले में खांस पड़ जाती है जब हमारे स्पेशल प्रोविजन के बारे में आप लोग बात करते हो। और एक बात आप लोगों को और देखने को मिलती है, कई बार आप लोगों ने सुना होगा कि हाथ लगा पर मुंह ना आया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि अगर बात करूं सिक्स शेड्यूल के बारे में, जो कि संविधान के अंदर एक स्पेशल प्रोविजन यहाँ पर देकर आता है, मैंने आप लोगों को बोला था यहाँ पर ए टी एम, ठीक है। तो ए टी एम जो है एम का आप लोग स्क्वायर कर दीजिए, यानी कि ए टी एम तो है पर लेकिन ए टी एम के अंदर मनी नहीं है, यानी कि मणिपुर नहीं है। तो क्या क्या है यहाँ पर, ए का मतलब हो गया आसाम, टी का मतलब हो गया त्रिपुरा, एम का हो गया मेघालय और एम का हो गया मिजोरम, मणिपुर नहीं है यहाँ पर। तो ये जो चार राज्य हैं जिसके ऊपर कईयों बार आप लोगों को यहाँ पर फोकस देना पड़ता है जब एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, ये चार राज्य अपने आप में ही काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट राज्य हैं और ये अपने आप को स्पेशल प्रोविजन देते हैं। किसके तहत? यहाँ पर ये शेड्यूल 6 के अंदर में, ये अपने आप नहीं देते हैं, इनको संविधान देते हैं। तो यहाँ पर जब स्पेशल प्रोविजन की बात आती है मेघालय के लिए भी, तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये यहाँ पर बॉडी तो है हमारी जिसको के एच ए डी सी बोलते हैं, यानी कि खासी हिलीज जो यहाँ पर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, पर लेकिन इसके पास में लेजिस्लेचर की पावर नहीं है। लेजिस्लेचर मतलब एक तरीके से लेजिस्लेट करना, यानी कि कानून बनाना, अपना खुद का कानून बनाना, उसकी पावर यहाँ पर नहीं है। तो ये चाह रहे हैं कि हमको भी वो पावर मिलनी चाहिए। स्पेशल प्रोविजन जो अंडर आर्टिकल 244 या फिर 275 जो है कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके तहत आप लोग हमको भी ऑटोनोमस एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू यहाँ पर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो है उसके तहत यहाँ पर हम लोग को पावर दी जाए अपने पर्टिकुलर एरिया में अपने आप को एक तरीके से जुडिक्शन करने की, यानी कि कानून बनाने की। तो सारा जो मुद्दा है वो यहाँ से निकल कर आ रहा है। तो उसी के चलते यहाँ पर ये ऐसी ऐसी बातें उठा रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि यहाँ पर यही बातें उठा रहे हैं। आप लोगों को पता है कि अलग अलग एरिया में अलग अलग स्पेशल कैटेगरी रखी जाती है, जिसके चलते यहाँ पर कई बार आप लोगों ने इनके बारे में सुना भी होगा कि ट्राइबल कम्युनिटी जो है वो बार बार एक करे आप लोगों ने ग्रेटर नागालिज्म की बात की जा रही है, वो अलग अलग एरिया के राज्यों को मिलाकर अपने आप में एक नया राज्य बनाना चाहते हैं। तो कई बार नॉर्थ ईस्ट में कई सारी ऐसी इंसर्जेंसी देखने को मिलती है जिसकी वजह से हम लोगों को कई सारी दिक्कतें फेस करनी पड़ती है। ये कुछ ऐसी बेसिक और इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जिनके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा पता होना चाहिए जरूर कि हमारा जब देश बन रहा था तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि अपने देश के बारे में कि कहाँ से निकल कर आया, पैदा कैसे हुआ, हमारे देश में जो कानून व्यवस्था है वो कहाँ से निकल कर आई। तो उस टाइम पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था जो कि अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था 1935 का। आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारा संविधान जो बनाया गया है उसमें मैक्सिमम पार्ट जो है वो इसी कानून से यहाँ पर लिया गया है। तो ये जो कानून है यहाँ पर, ये एक तरीके से एक लीगल डॉक्यूमेंट माना जाता है हमारी कंट्री के अंदर में, जब भी हम लोग संविधान से रिलेटेड बातें करते हैं। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, जब भी आप लोग हिस्ट्री पढ़ोगे, मॉडर्न हिस्ट्री, तो भी आप लोग इसके बारे में पढ़ोगे, आप पॉलिटी पढ़ोगे तो भी आप लोग इसके बारे में पढ़ोगे, ठीक है। या फिर मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करें तो ये मैंने पॉलिटी के अंदर आप लोग काफ़ी डिटेल में कवर कराया था जब पॉलिटी पढ़ाई थी, ठीक है। तो जाकर सर्च भी कर सकते हैं, पॉलिटी की सारी वीडियोज अवेलेबल हैं यूट्यूब के ऊपर ही।
तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो मैं आप लोगों को अभी बता रहा हूँ, इसमें सबसे बड़ी बात क्या होती है कि तुम अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जी सकते हो, छोड़ के कुछ चीज़ों को। कुछ चीज़ें क्या हैं, जैसे कि डिफेंस हो गया, एक्सटर्नल अफेयर जो एक तरीके से रिलेशन हो गए, और कम्युनिकेशन हो गया। यानी कि ये चीज़ें ऐसी हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में चली जाएगी, बाकी तुम जो है अपनी चीज़ों को देखोगे। आर्टिकल 370 जो था, जो अभी हटाया गया है रिसेंटली, उसमें भी यही प्रोविजन आप लोगों को देखने को मिलते थे। उसमें क्या था, उसमें यह था कि यार ये चीज़ें हमारे हाथ में दे दो, बाकी का तुम अपने आप देख लो, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर जब हम लोग काम करते हैं तो वहाँ पर चीज़ों को हम लोग को थोड़ा सा मैनेज करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है वो आकर अपनी दादागिरी चलाने लगे हमारे देश के अंदर में, तो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट उसको फेस करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं किसी भी राज्य को आकर कोई पीट के चला जाएगा, ठीक है। तो यानी कि पहले पापा से मिलेगा तभी बच्चों तक बात पहुंचेगी। अगर बात करें इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन और मेघालय के बारे में, तो ये आज की बात नहीं है, उन्होंने कहते हैं बहुत पुराने समय की बात है। एक राजा हुआ करता था और उस राजा के कई सारे रजवाड़े हुआ करते थे, तो उसमें सबको इकट्ठा करके हम लोगों ने एक राज्य बना दिया। तो यहाँ पर जो 15 अगस्त 1947 और इसी के साथ में ये 19 मार्च 1948 में ये पर्टिकुलर क्या हुआ, साइन किया गया यहाँ पर डोमिनियन ऑफ, एक तरीके से डोमिनियन ऑफ इंडिया बिटवीन 15 से लेके और ये यहाँ पर 19 मार्च 40, ये 47 से लेके 48 तक, ठीक है। तो यहाँ पर मेघालय जो है उस टाइम पर तीन पार्ट में यहाँ पर डिवाइड किया गया, खासी, गारो और जैंतिया। तो यहाँ पर जो खासी है ये 25 हिम्स यानी कि स्टेट ऐसे थे जिनको मिलाया गया, तो फेडरेशन ऑफ खासी स्टेट्स इसको बोला जाता था। तो इनके द्वारा ट्रीटी साइन की गई गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। और आप लोगों को पता है हमारी कंट्री के last governor general of India कौन थे, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से, एक का क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, दूसरे का आंसर खुद बताता हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा जाए last governor general of India कौन थे, तो चक्रवर्ती राजगोपालचारी जो यहाँ पर लास्ट गवर्नर जनरल बने। पर लेकिन पूछ ले लास्ट इंग्लिश गवर्नर जनरल कौन थे, तो ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन जाता है। तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो है वो साइन किया जा रहा था यहाँ पर, तो उस टाइम पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि इनडायरेक्ट वे में बोला जाए तो यहाँ पर ये एक करता धरता थे यहाँ पर हमारे देश के, जब तक हमारे देश में एक प्रॉपर व्यवस्था स्टार्ट नहीं हो गई। तो इनके साथ में मिलकर यहाँ पर इसको साइन किया गया था उस टाइम पर। तो इसी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को ये रीविजिट करने की बात कर रहे हैं कि हाँ यार उस टाइम पर सही है, चीज़ें हो गई थी जैसे भी हुई, पर लेकिन अब जो है इसको थोड़ा सा विजिट कर लेना चाहिए ताकि चीज़ें जहाँ पर हमको गलत लग रही है उनको सुधारा जा सके। अगर बड़े ही आसान से और सिंपल से शब्दों में मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाऊं तो एक शब्द यूज किया था कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। सिंपल शब्दों में याद रखिएगा कि आर्टिकल 371 ए जो है वो यहाँ पर बात करता है नागालैंड नागा कम्युनिटी के बारे में। तो उनको जो पावर मिली हुई है लोकल एरिया में, सिविल और क्रिमिनल अपने उनके जस्टिस के अधिकार मिले हुए हैं अपने खुद के, वो अपने जो नहीं होते कस्टम फॉलो करना, अपनी कल्चर फॉलो करना, उसके हिसाब से उसके बेस से वो अपने डिसीजन ले पाते हैं। तो सेम पैटर्न यहाँ पर अगर बात करें, ये चाहते हैं यहाँ पर खासी जो पर्टिकुलर कम्युनिटी है उनके पास में ऐसे भी अधिकार है जिसमें वो लैंड वगैरह भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लोकल एरिया के रिसोर्सेज भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये चाहते हैं कि सेम अधिकार जो है वो हमको भी मिले। तो ये है यहाँ पर कंप्लीट इसका जिस्ट। एक अगर एक नहीं एक तरीके से कंप्लीट आर्टिकल को अगर चाहते हैं एक अपनी पॉकेट में आप लोग रखना जरा सी एक पर्टिकुलर डेफिनेशन के साथ में कि आखिर क्या इसका जिस्ट था, तो वो ये है यहाँ पर ये, ठीक है। तो यानी कि हमको भी उनके जैसे अधिकार दो, ये है बात। तो ये कंप्लीट आर्टिकल आप लोग यहाँ पर UPSC का जो प्रीलिम्स है और जीएस पेपर टू जो पॉलिटी वाला सेक्शन है उसके साथ में आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं। अभी यहाँ पर वैसे तो ये आर्टिकल कंप्लीट हो जाता है, पर लेकिन अगर आप लोग चाहें थोड़ा सा आदिवासी कम्युनिटी के बारे में पढ़ना तो वो भी इसके साथ में आप लोग एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऐड कर कर पढ़ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक वो बन जाता है। अगर आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन के बारे में बात करूँ तो ऑलरेडी क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ पर पूछे जा चुके हैं, आप लोग देखते हैं। तो कई सारे क्वेश्चन मैं भी आप लोग अटेम्प्ट करवाऊंगा यहाँ पर, और कुछ क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो थोड़ी सी और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताता हूँ जिसके साथ में आप लोग इन क्वेश्चन को भी आंसर अच्छे से कर पाओगे, और काफ़ी कुछ जो पुराने क्वेश्चन ही मैंने डिस्कस कर रखे हैं वो भी होंगे, तो यानी कुछ नया और कुछ पुराना, सारा मिक्सचर शानदार रहेगा, ठीक है। तो ये एक तरीके से आप लोग सेकंड टॉपिक बोल सकते हैं यहाँ से, और वैसे मैं एक्सटेंडेड ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ, ओके। जब हम लोग बात करते हैं ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में, हिंदी में हम लोग बोलते हैं आदिवासी। तो आदिवासी लोग वो होते हैं जो कि अपनी खुद की culture, economy, religious practice follow करना पसंद करते हैं। उनको इससे ज़्यादा मतलब नहीं है कि हमारा देश आज़ाद हो चुका है, हमने संविधान बना लिया है, हम लोग मंगल पर अपना मिशन भेजने वाले हैं। उनकी अपनी पर्सनल लाइफ है, अपने खुद के इश्यूज हैं, उनके अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे ट्राइबल कम्युनिटी के लोग भी हैं, जैसे आप लोगों ने सुना होगा जारवाहा ट्राइबल कम्युनिटी, सेंटिनलीज जो कि अंडमान निकोबार वाले एरिया में पाई जाती है। वहाँ पर तो जो लोग हैं उनको अब तक एक तरीके से जो पुराने टाइम पर होते थे ना, जैसे खेती करना नहीं जानते थे, बस जंगल पे जो पेड़ पौधे पे से फल फ्रूट्स मिले वो खा लिए, और उसी के साथ में ऐसा थे एक तरीके से मछली वगैरह पकड़ ली थोड़ी बहुत, और अपना एक तरीके से शिकार विकार कर कर जिंदा रह लिए। तो वो वाली ज़िंदगी वो आज भी इंजॉय कर रहे हैं। तो जब हमारे संविधान निर्माताओं से पूछा गया कि यार जो ट्राइबल कम्युनिटी है उनको कैसे लेकर चलना चाहते हैं, तो यहाँ पर उसमें भी कई सारी बातें यहाँ पर की गई। हालांकि स्टार्टिंग में अगर आप लोग बात करें, हम लोगों ने एक ही प्रोविजन रखा है यहाँ पर, पर लेकिन आगे चलकर हम लोगों ने शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब जो है हम लोगों ने इसको अलग अलग कर दिया, क्योंकि शेड्यूल कास्ट जो है वो यहाँ पर उसकी अलग एक लेवल है सोसाइटी के अंदर में, शेड्यूल ट्राइब जो है वो बिल्कुल एक अलग लेवल है, तो दोनों को साथ में लेकर चलना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। तो आगे चलकर यहाँ पर इनको अलग कर दिया गया, पर लेकिन स्टार्टिंग में एक ही जगह यहाँ पर रखा गया था। कल्चर एक डिफरेंट है यहाँ पर, तो उसके चलते ध्यान में रखते हुए संविधान निर्माताओं को पता था, इसीलिए संविधान में रिलेटेड आर्टिकल देखने को मिलेगा, जैसे आर्टिकल तीन सौ छियासठ वो डिफाइन करता है कि ट्राइबल कम्युनिटी है, ठीक है, एक तरीके से ऐसे ग्रुप हमारे देश के अंदर में है। आर्टिकल 342 जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब के बारे में पर्टिकुलरली बात करता है कि हाँ भाई साहब आने वाले टाइम में अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पर इनके लिए अलग से आप लोग प्रोविजन कर सकते हो। तो पूछ ले कोई आप लोगों से कि हमारी कंट्री में आर्टिकल जो 342 है यानी कि 342 जो है वो स्पेसिफिकेशन जो बातें करता है ट्राइबल या फिर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में, ठीक है। तो एक तरीके से संविधान के अंदर शेड्यूल ट्राइब से रिलेटेड आप लोगों को चीज़ें देखने को मिल जाती हैं कि किस राज्य में या फिर किस यूटी में जो ट्राइबल कम्युनिटी देखने को मिलती है, तो उससे रिलेटेड जो पावर है कि आप लोग इनसे रिलेटेड प्रोविजन बना सकते हैं। अगर सबसे इंटरेस्टिंग बात मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊं, आप लोग थोड़ा सा सुन के यहाँ पर एक तरीके से हैरान भी होंगे और थोड़ा सा आप लोगों का इंटरेस्ट भी यहाँ पर जनरेट होगा। अकॉर्डिंग टू द सेंसस, यानी कि जो जनगणना है 2011 की, उसके हिसाब से अगर बात करूं, कोई आप लोगों से पूछ ले कि हमारे देश में टोटल ट्राइबल कम्युनिटी कितनी है, तो टोटल जो पॉपुलेशन हमारे देश में है उसमें से लगभग साढ़े आठ प्रतिशत जो है आप लोग बोल सकते हैं वो ट्राइबल कम्युनिटी है। ये जनगणना 2011 की बात कर रहा हूं मैं आप लोगों से, तो बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन बन सकता है। 97% जो है आज के डेट में वो गाँव वाले एरिया में रहते हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं आप लोग, ठीक है। कुछ पोर्शन ऐसे हैं जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा 10.03%, ये अर्बन एरिया में भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कुछ ऐसे नहीं जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि यार हाँ, जैसे कि मेरा बोलो तो मैं शहरी भी हूँ, मैं शहरी भी हूँ और मैं गांव का भी हूँ, यानी कि यानी कि मैं दोनों जगह जाकर रहता हूँ। तो बहुत सारे ऐसे कॉमन भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। आज भी मेरा गाँव है, वहाँ पे घर है, मम्मी पापा रहते हैं वहाँ पर, क्योंकि मुझे इंटरनेट की अवेलेबिलिटी चाहिए होती है, ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं और थोड़ा अपना भी जो चीज़ें चलती हैं बाहर, तो इसलिए मुझे बाहर रहना पड़ता है एक तरीके से। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। अगर बात करूं अगर डेकेडल, डेकेडल मतलब एक दशक के अंदर में, दशक मतलब 10 सालों के अंदर में जो ग्रोथ आया है ट्राइबल पॉपुलेशन के मामले में 2001 से लेके 2011 तक का, तो ये 23.66% आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि ट्राइबल जो आदिवासी कम्युनिटी की जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा बढ़ी है एज कंपेयर टू अगर हम लोग अपनी जो अब पॉपुलेशन के बारे में बात करें। हमारी पॉपुलेशन लगभग 17% के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगा ग्रोथ हुआ है, जबकि ट्राइबल कम्युनिटी की जो है वो 23% का ग्रोथ आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि एक तरीके से उनकी कम्युनिटी में ज्यादा ग्रोथ हुई है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। अब बात करते हैं सेक्स रेशियो के बारे में। सेक्स रेशियो के बारे में मतलब अगर बात करते हैं सेक्स रेशियो, तो इसको डिफाइन करने का एक पैमाना हम लोगों ने मान रखा है। पैमाना मतलब क्या है, यानी कि अगर हम लोग सेक्स रेशियो देखेंगे कि 1000 लड़के हैं उन पे कितने लड़कियां हैं, यानी कि अगर हम लोग शादी कराने आ जाएं एक लड़के का एक लड़की के साथ में, तो क्या यहाँ पर सब लड़कों की सब लड़कियों के साथ में शादी हो जाएगी, तो इसको बोलते हैं सेक्स रेशियो। तो ओवरऑल पॉपुलेशन जो है यहाँ पर वो 940 देखने को मिलेगा फीमेल। अगर बात करते हैं मेल के हिसाब से, शेड्यूल ट्राइब के अंदर में आप लोगों को यहाँ पर 990 के करीब यहाँ पर देखने को मिलता है। यानी कि शेड्यूल ट्राइब की जो यहाँ पर पॉपुलेशन का सेक्स रेशियो है वो ज़्यादा अच्छा है एज कंपेयर टू हम जैसे पढ़े लिखे लोगों के कंपेयर में। यानी कि वो भ्रूण हत्याएं जैसी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी, लड़कियों को गर्भ में मारने वाली चीज़ें वहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी। तो उनको अगर कोई बच्चा हो गया तो फिर वो सही है, ठीक है। आर आर मूवी देखी आप लोगों ने, बड़ी ही शानदार मूवी है। आप लोगों ने देखा होगा अपने एक बच्चे के लिए, एक लड़की के लिए यहाँ पर वो कितना बड़ा तांडव क्रिएट कर देते हैं। वो वाला सीन तो बड़ा ही खतरनाक है, जो जाकर नहीं पूरा पूरे जंगल के शेर और वो भालू वगैरह पकड़ के पूरा उसमें छोड़ देता है उसके अंग्रेजों के महल में ले जाकर, वो वाला बड़ा खतरनाक सीन लगता है। तो आप लोग उससे समझ सकते हैं कि एक तरीके से वहाँ पर कितने अच्छे से एक आप लोग एक यूनिटी बोल सकते हैं। और इसी के साथ में वहाँ पर मेल और फीमेल वाला जो एक डिवाइड होता है वो भी काफ़ी कम आप लोगों को देखने को मिलता है। तो बच्चे को बच्चे की तरीके से वहाँ पर वो ट्रीट करते हैं, ये आप लोग बोल सकते हैं। ये बड़ा ही प्यारा सा पॉइंट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। अभी आप लोगों से मैं पूछ लूँ कि हमारे देश में जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो सबसे ज़्यादा कौन से राज्य के अंदर पाई जाती है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कम से कम पांच सबसे ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन वाले राज्य कौन से हैं। तो पहले नंबर पर आता है मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पर आता है उड़ीसा, चौथे नंबर पर आता है राजस्थान और पांचवें नंबर पर आता है गुजरात। मतलब जब मैं पहली बार पढ़ा था कि ऐसा ऐसा कुछ है तो मुझे यकीन हुआ, मैंने कहा महाराष्ट्र में ट्राइबल कम्युनिटी कम्युनिटी पाई जाती है और गुजरात के अंदर में भी, यानी ऐसा लगता है सुनने में कि काफ़ी डेवलप राज्य हैं और एक तरीके से काफ़ी एक नहीं बॉलीवुड इंडस्ट्री के बारे में हम लोग बात करते हैं और गुजरात के डेवलपमेंट मॉडल के बारे में बात करते हैं, पर लेकिन यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कि टॉप फाइव राज्यों में इनके नाम आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। बाकी झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और कर्नाटका ये आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। जब हम लोग बात करते हैं कि टेन टॉप राज्य जहां पर ट्राइबल कम्युनिटी पाई जाती है। पहले वाली स्लाइड में मैंने बात की कौन से राज्य में पॉपुलेशन ट्राइबल पाई जाती है सबसे ज्यादा है, ये बात की। पर लेकिन अगर बात करें एरिया में, मान लीजिए एक एरिया यहाँ पर है, ये है एरिया, ठीक है, ये एरिया मान लीजिए दस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, ठीक है, ये यहाँ पर दस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया हो गया, तो मान लीजिए इसमें जो है पांच आदमी पाए जाते हैं इतने बड़े एरिया में। पर लेकिन एक एरिया हो गया यहाँ पर एक स्क्वायर किलोमीटर का, उसमें अकेले में ही सौ आदमी पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो गया यहाँ पर, यानी कि कम एरिया में ज्यादा लोग पाए जा रहे हैं। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो ऐसे कौन से राज्य है जहां पर हाई कॉन्सेंट्रेशन है, यानी कि हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन, यानी कि कम एरिया में ज्यादा लोगों का रहना शेड्यूल ट्राइब का, तो सबसे ज्यादा आप लोगों को लक्षद्वीप वाले रीजन में देखने को मिलेगी। लोकेशन कहां पर अगर आप लोग लक्षद्वीप की देखना चाहते हैं तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी अरेबियन सी के अंदर में। एग्जैक्ट लक्षद्वीप की लोकेशन है आप लोगों के सामने। तो हमारे देश में सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन जो ट्राइबल कम्युनिटी की है वो आप लोगों को लक्षद्वीप के अंदर नजर आएगी। दूसरे नंबर पर आप लोगों को मिजोरम, फिर नागालैंड, फिर मेघालय और फिर अरुणाचल प्रदेश। यानी कि मोटे मोटे तौर पर आप लोग देखो तो लक्षद्वीप को अगर आप लोग छोड़ दो यहाँ पर, तो बाकी के नॉर्थ ईस्ट के आप लोगों को राज्य देखने को मिलेंगे जहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो सबसे ज्यादा नजर आती है। फिर दादर है नगर हवेली, फिर है मणिपुर, सिक्किम, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। तो ये आप लोगों को काफी लो लेवल पर देखने को मिलेंगे। यानी कि यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन कितनी हाई है पॉपुलेशन जो ट्राइबल कम्युनिटी की, तो उससे एक अंदाजा लगा सकते हैं कि ज़्यादातर ट्राइबल कम्युनिटी जो है इन एरिया में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। और ये ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी है जो अपनी कल्चर, अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं। इसीलिए जो मैंने आप लोगों को एक पर्टिकुलर ट्रिक बताई थी कि ATM, ठीक है, ये सिक्स शेड्यूल के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती है संविधान के अंदर में।
इसमें मणिपुर नहीं है, नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया की जब हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को अरुणाचल प्रदेश, इसी के साथ में त्रिपुरा, मिजोरम और एक क्या रह गया, मेघालय। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर काफी ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन आप लोगों को ट्राइबल कम्युनिटी की देखने को मिल जाती है। आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, पर लेकिन एंजॉयमेंट के साथ में कोई ना कोई चैलेंज देखने को जरूर मिलते होंगे, जैसे कि यार जॉब नहीं लग रही है, ठीक है। लड़कियों के साथ में बातें करें तो लड़कियां बोलती हैं कि घर से प्रेशर आ रहा है शादी करने का, तो इसी के साथ में पढ़ाई करने में मन नहीं लग रहा है, इरिटेशन हो रही है, पता नहीं ऐसा लग रहा है कि कहाँ ज़िंदगी रुक सी गई है। तो हर एक इंसान की ज़िंदगी में चैलेंज है, पर लेकिन उनका सोल्यूशन आप लोगों को खोजना पड़ेगा, तभी ज़िंदगी आगे बढ़ पाएगी। आप लोगों को समझना पड़ेगा कि एग्जैक्टली कहाँ पर आप लोग अपनी एनर्जी लगा सकते हैं प्रेजेंट टाइम पर, और वो आप लोगों से अच्छा कोई नहीं जानता है, बस थोड़ा सा आप लोगों को अपने आप को टाइम देने की जरूरत है। ऐसे ही कई सारे चैलेंज जो हैं वो यहाँ पर हमारी कंट्री में ट्राइबल कम्युनिटी फेस करती है। जैसे कि अगर बात करें तो नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं वो इनसे छीने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है। हमारे जैसे लोग जो हैं पढ़े लिखे समझदार लोग जो अपने आप को बोलते हैं वो यहाँ से रिसोर्सेज निकाल निकाल कर ले जाते हैं। इसी के साथ में एजुकेशन आप लोगों को प्रॉपर देखने को नहीं मिलती है इनकी। लिटरेसी रेट, हाल तो हमारी कंट्री में जो पढ़ने की एक लिटरेसी की डेफिनेशन है वही इतनी ज़्यादा खतरनाक है, किसी को अपना नाम लिखना पढ़ना आ गया तो वो इंसान जो है पढ़ा लिखा माना जाता है। तो ये डेफिनेशन ही सबसे पहले मुझे लगता है चेंज करनी चाहिए, जिससे कि यहाँ पर सिचुएशन थोड़ी चेंज हो सके। हेल्थ और न्यूट्रिशन का लेवल जो है काफ़ी कम देखने को मिलेगा और कई सारे जेंडर इशू भी यहाँ पर निकल कर आते हैं। तो यानी कि एक तरीके से कई सारे इशू आप लोगों को यहाँ पर मेल और फीमेल के भी देखने को मिलेंगे। खासकर अगर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में बात करें, आप लोगों ने देखा होगा कई सारी ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में आप लोगों से जिक्र भी किया गया है कि वुमेन को इतने अधिकार नहीं मिलते हैं जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी कई जगह देखने को मिलती है। पर लेकिन नॉर्थ ईस्ट में ऐसी भी ट्राइबल कम्युनिटी है, मैंने आप लोगों को बताया था, बताइए शायद आप लोगों को याद होगा, <laughs> आर्टिकल थोड़े दिन पहले डिस्कस किया था। एक ट्राइबल कम्युनिटी ऐसी है जहां पर लड़के को शादी कर कर लड़की जो है वो अपने घर पर लेकर आती है। यानी कि जिस तरीके से आज की डेट में हमारी सोसाइटी में क्या होता है कि लड़का शादी करेगा और लड़की को अपने घर पे लेकर आएगा और इस तरीके से समझ सकते हैं, पर लेकिन वहां पर अपोजिट होता है। अगर घर की सबसे बड़ी लड़की के बारे में बात करें तो उसको अधिकार होता है अपनी प्रॉपर्टी को वहन करने का, यानी कि लड़की के पास में प्रॉपर्टी का अधिकार जाता है। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। वो मैट्रियारिकल सोसाइटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। प्रेजेंट टाइम पर इंडिया के अंदर में वैसे पैट्रियारिकल सोसाइटी है, यानी कि पितृ प्रधान यहाँ पर आप लोगों को देश नजर आएगा, पर ट्राइबल कम्युनिटी में मातृ प्रधान भी एरिया आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो वहां से हम लोगों को सीखने की जरूरत है, ऐसा भी आप लोग बोल सकते हैं। ये वो ट्राइबल कम्युनिटी है जो हंटिंग, गैदरिंग वगैरह, फिशिंग वगैरह वो काम करती हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन वगैरह, माने एक तरीके से अपना वही एक तरीके से घूमे, यहाँ पर खा लिया, वहाँ पर ये काम कर लिया, थोड़ा बहुत अपना पशु वगैरह बांध लिए, वो वाली ज़िंदगी इनकी जीते हैं आज की डेट में भी। इनकी मेन जो इकोनॉमी है, मेन जो पैसा है वो यहीं से निकल कर आते हैं। पैसा क्या बेसिकली एक तरीके से अपनी ज़िंदगी को एक वाहन करते हैं, ऐसा आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं।
ये वाली स्लाइड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर तो आप लोग स्लाइड पे स्टार लगा लेना <laughs> क्योंकि एक होता है ट्राइबल कम्युनिटी, एक होता है ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर भी पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल कम्युनिटी। मतलब क्या है इसका? इसका मतलब यहाँ पर यह है कि यार एक ट्राइबल कम्युनिटी है जो कि काफ़ी दिक्कत में है, उसके पास में रिसोर्सेज की कमी नहीं है, पर उसके अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी खस्ता हालत हो रखी है, यानी कि उनके पास में तो बिल्कुल भी रिसोर्सेज नहीं है, उनके को भाई ऐसे है कि बस उनको सपोर्ट प्रोवाइड करा दे वरना पता नहीं जैसे तैसे ज़िंदगी उनकी चलेगी। तो उसके ऊपर फोकस देने के लिए यहाँ पर ये पीवीटीजी आया निकल कर। ये पर्टिकुलरली वनरेबल के बारे में जब बात की गई तो इसका मतलब ये था कि कुछ सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाए। काफी वनरेबल है, वनरेबल का मतलब कि जिंदगी भाई साहब ताव पर लगी हुई है, जैसे तैसे चल रही है, तो इसके चलते उनके लिए एक ट्राइबल डेवलपमेंट फंड की बात यहाँ पर की जाती है ताकि उनको एक सपोर्ट प्रोवाइड कराया जा सके उनके एरिया में। ये कॉन्सेप्ट कहाँ से निकल कर आया? ये 1975 में निकल कर आया, जब यहाँ पर बात करते हैं डिक्लेयर किया गया बावन ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी हैं जिनको पीवीटीजी की कैटेगरी में रखा गया। ये किसके बेस पर किया गया? तो यहाँ पर देबौर कमीशन था जिसके बेस पर यहाँ पर इसको बनाया गया। इसने यहाँ पर प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप के बारे में बात की थी 1973 में। तो जो इसने यहाँ पर सजेशन दिया गवर्नमेंट को पसंद आ गया, वाह क्या बात कर दी, इन लोगों के ऊपर थोड़ा फोकस किया जाए, तो फिर गवर्नमेंट ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो यहाँ से ये कमीशन जो है, ये कमीशन का सजेशन ही यहाँ पर आगे चलकर आज की डेट में जो यहाँ पर पिछहत्तर टोटल पीवीटीजी हो गए हैं, जिनको पहले यहाँ पर बावन की कैटेगरी में रखा गया था। टोटल ट्राइबल कम्युनिटी कितनी है? ये है 705। समझिए आप लोग, हमारे देश में 705 ट्राइबल कम्युनिटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसमें से 75 ट्राइबल कम्युनिटी ऐसी हैं जो कि पीवीटीजी की कैटेगरी में आती हैं, यानी कि ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी जो कि आज के डेट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करती हैं। और उसमें से अगर आप लोग बात कर लें कौन सा राज्य है जहां पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, तो याद रखिएगा उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जहां सबसे ज़्यादा पीवीटीजी देखने को मिलती है। पिछहत्तर में से तेरह अकेले उड़ीसा के अंदर से निकल कर आती है। और हमारी कंट्री की जो प्रेजेंट टाइम पर जो प्रेसिडेंट अभी यहाँ पर हमारे देश में है मुर्मू जी, वो भी एक ट्राइबल कम्युनिटी से ही निकल कर आती हैं। उस ट्राइबल कम्युनिटी का नाम क्या है ये आप लोगों को बताना है। देखता हूँ कौन से आंसर देता है, ठीक है। ये मैंने अलग से एक स्पेशल वीडियो बनाकर आप लोगों को पढ़ाया भी था। तो वो ट्राइबल कम्युनिटी से आती है और ट्राइबल कम्युनिटी के कोई भी इशू जब होते हैं तो उनको काफ़ी डिटेल में डिस्कस करती है। उड़ीसा गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो आइडेंटिफाई करें हैं उनके द्वारा लगभग आठ सौ अट्ठासी विलेज एक इसी के साथ में जो पीवीटीज एरिया है ताकि उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराई जा सके। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन बन जाता है कई बार कि हमारे देश में हर एक राज्य के अंदर ट्राइबल कम्युनिटी है, ऐसा देखकर आप लोगों को बोल देंगे, आप लोग बोलेंगे यार सर ने पढ़ाया तो था कि हाँ है तो, पर लेकिन क्या सारे राज्यों के बारे में पढ़ाया था? ऐसा नहीं था, ठीक है। इसलिए कहता हूँ ध्यान से सुना करो, फिर ये मत बोलना क्वेश्चन कहाँ से बन गया, भाई साहब यहाँ से बन जाएगा और फिर आप लोग बोलोगे पढ़ाया नहीं था। पढ़ाया तो था पर आप लोगों ने ढंग से सुना नहीं था, ठीक है। तो 18 स्टेट और यूनियन टेरिटरी ऐसे हैं जहां पर ट्राइबल कम्युनिटी पाई जाती है 2011 के सेंसस के हिसाब से। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों का यहाँ पर बन जाता है। तो इस तरीके से चीज़ें आप लोगों को समझ के चलनी है, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को इससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए। कुछ क्वेश्चन होंगे जिनके आंसर आप लोगों को देने हैं, देखता हूं कौन कौन यहाँ पर सही आंसर देता है। इससे आप लोगों का पता चलेगा कितने अच्छे से आप लोगों ने चीज़ों को सुना है और समझा है।
सबसे पहले अगर बात करते हैं सिक्स शेड्यूल के अंदर में बोला जा रहा है कि कौन कौन से राज्य जो हैं वो कवर होते हैं, ये आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया आसाम, बी टू में बोला गया नागालैंड, थ्री में बोला गया मेघालय, चार में बोला गया क्या, ये बोला गया त्रिपुरा। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है अगर आप लोगों से पूछूं, याद आ रहा है कुछ कुछ मैंने आप लोगों को बोला था एटीएम, एटीएम के अंदर मनी नहीं है, ठीक है, तो एटीएम के अंदर एन तो कहीं भी नहीं है, तो नागालैंड होगा यहाँ पर, तो नागालैंड यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर सी हो गया। फिर से एक बात बोल दूं आप लोगों को, वीडियो को पॉज कर कर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो तो मजा आएगा आप लोगों का। क्वेश्चन का जैसे आंसर दोगे आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, और उसी का पर्पज है बेसिकली मेरा, ताकि आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आए, यही यही चाहता हूं मैं, और इसी बेस पर आप लोगों को यहाँ पर ये चीजें अटेम्प्ट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो इस ये काम आप लोग जरूर करिए, इससे आप लोग चीजों को अच्छे से इंजॉय भी कर पाओगे। ओके, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बोला जा रहा है कि अरेंज करना है स्टेट को आप लोगों को डिसेंडिंग ऑर्डर में या फिर एक तरीके से घटते हुए क्रम में, जहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन पाई जाती है सबसे ज्यादा है महाराष्ट्र, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और गुजरात। तो इसको वीडियो को पॉज कर कर दो आंसर, देखता हूं कौन सी आंसर दे रहा है, जो सही आंसर देगा उसको एक चॉकलेट मिलेगी, ठीक है। <laughs> उसमें से एक चीज भी आप लोगों को याद है जो मैंने पढ़ाया था, पहले नंबर पर मैंने क्या बताया था, पहले नंबर पर बताया था मध्य प्रदेश, याद आ रहा है। दूसरे नंबर पर मैंने क्या बताया था, महाराष्ट्र। <laughs> अगर ये दो भी आप लोगों को याद हैं तो भी आप लोग क्वेश्चन का आंसर देकर चले जाएंगे। एटलीस्ट टॉप फाइव यार आप लोग याद रखिए ताकि कंफ्यूजन आप लोगों को देखने को नहीं मिले। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप लोगों को अटेम्प्ट करने के बाद में मजा आएगा कि हाँ ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं। और यहाँ पर चार स्टेटमेंट है आप लोगों के सामने, आप लोगों को ढूंढना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। बोला गया यहाँ पर देबौर कमीशन जो है उसके द्वारा रिकमेंड किया गया प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप बनाने के लिए, जिसको पीटीजी बोला गया 1973 में। इसी के साथ में 75 जो पीवीटीजी हैं आउट ऑफ 705 शेड्यूल जो ट्राइब हैं, ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। नेक्स्ट बोला गया उड़ीसा के अंदर हाईएस्ट पीवीटीजी है, पीवीटीजी है वो हर एक राज्य में आप लोगों को फैली हुई नजर आएंगी। तो सही आंसर क्या है अगर मैं आप लोगों से पूछूं, अगर आप लोगों को कुछ नहीं पता है पूरे इसमें सारा कुछ नहीं पता है और आप लोगों को मेरी एक स्टेटमेंट याद रह गई है कि हाँ सर ने ये बोला था कि हर एक राज्य में तो यार ट्राइबल कम्युनिटी नहीं है, अगर ये छोटी सी बात भी आप लोगों को याद रह गई ना तो यहाँ से आप लोग आराम से क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं कि हाँ फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, और फोर्थ अगर गलत हो जाती है तो यहाँ तो ऐसे आप लोगों से कई बार UPSC में क्वेश्चन बनते हैं। तो इस तरीके से प्रिपरेशन करो ताकि एक भी पॉइंट जो है वो आप लोगों का छूटे ना, जो भी करके जाओ पढ़ के ढंग से शानदार तरीके से। ट्राइबल कम्युनिटी की एक बॉडी आप लोगों को देखने को मिलेगी, इसमें भी कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं national commission for scheduled tribe के बारे में, ठीक है। ये national commission for scheduled tribe जो है बोला गया एक संवैधानिक बॉडी है। इसी के साथ में बोला गया आर्टिकल 338 ए के अंदर आती है। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया कि इसके member are not eligible for appointment more than one term, ये यहाँ पर बोला गया। तो ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अगर बात करें, चलिए अटेम्प्ट करिए, फिर अभी आंसर बताऊंगा तो आप लोग समझ जाएंगे। ये भी पूरा एक अलग से टॉपिक हो जाता है national commission for scheduled tribe के बारे में, अलग से एक बॉडी हो गई, आप लोगों का क्वेश्चन बन जाता है। तो ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबो। तो सही आंसर क्या है? सही आंसर है यहाँ पर ए, बोला गया है कि member are not eligible appointment for more than one term. तो ऐसा नहीं है यहाँ पर, ये मोर देन टू टर्म है ना कि वन टर्म, तो ये एक स्टेटमेंट है यहाँ पर। बाकी यहाँ पर पहले national commission for scheduled tribe और शेड्यूल कास्ट जो था वो एक जगह हुआ करता था। फिर 19 फरवरी 2004 में यहाँ पर जो 338 आर्टिकल है उसके अंदर एक और नया आर्टिकल ऐड कर दिया जिसको 338 ए बोला। मैंने आप लोगों को हमेशा बोला है किसी भी आर्टिकल के सामने A B C D capital में लिखा हो तो इसका मतलब यह है कि संविधान में संशोधन करके उसको ऐड किया गया है, ओरिजिनली वो संविधान के अंदर नहीं हुआ करता था। एटी नाइन्थ जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया था वो 2003 में किया गया, तो इसलिए यहाँ पर ये एक संवैधानिक बॉडी भी हो गया, आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, तो ministry of social justice and empowerment के अंडर में आते हैं। इसके मिनिस्टर कौन है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। अगर बात करें यहाँ पर तो ये कैसे जो ट्राइबल कम्युनिटी को आगे लेकर चलना है उसके बारे में बात करते हैं। एटलीस्ट एक मेंबर महिला होगी, चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन और दूसरे मेंबर होंगे जो कि 3 साल के लिए चुने जाते हैं और 2 टर्म के लिए मैक्सिमम इनको चुना जा सकता है। तो ऐसे आंसर यहाँ पर आप लोगों के सामने ए हो गया। एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर है, इतने सारे क्वेश्चन हो गए, आप लोगों को मजा आ गया होगा। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफी इंटरेस्टिंग बोला जा रहा है कि परसेंटेज वाइज अगर आप लोगों को बताना है ट्राइबल कम्युनिटी कहां पर ज्यादा पाई जाती है। मैंने अभी आप लोगों को बताया था एक पर्टिकुलर मैप में लोकेशन दिखा के, नागालैंड, लक्षद्वीप, मिजोरम, मेघालय। तो अगर आप लोगों को ये पता है ओनली जो लोकेशन मैंने दिखाई है लक्षद्वीप वाली, तो आंसर आप लोगों के सामने हो गया यहाँ पर बी। तो यार मैं हमेशा ऐसे ही बोलता हूँ आप लोगों की टॉपिक को बिल्कुल ऐसे तैयार आप लोगों को करना है ताकि जब भी आप लोग एग्जाम में बैठो तो आप लोगों को दिक्कतें न देखने को मिले किसी भी तरीके से। चलिए एक और क्वेश्चन इसी बात पर, <laughs> ठीक है, बात की जा रही है कि आप लोगों को स्टेटमेंट दे रखी है कि शेड्यूल्ड ट्राइब पॉपुलेशन के बारे में अकॉर्डिंग टू द 2011 का जो सेंसस था, तो यहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन जो है वो बोला गया है 8.61% थी टोटल पॉपुलेशन का। ग्रोथ आप लोगों को देखने को मिली है लेस देन टोटल पॉपुलेशन। और तीसरा बोला गया यहाँ पर कि जो सेक्स रेशियो है ओवरऑल जो पॉपुलेशन का वो लेस है, लेस देन द जो ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर ये लेस आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये बोला गया है। तो क्या स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया 1 एंड 2, बी बोला गया 2 एंड 3, सी बोला गया 1 एंड 3, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव. तो जो आंसर है वो क्या सही है अगर पूछा जाए तो आंसर है सी से यहाँ पर, यानी कि फर्स्ट और सेकंड सही है, बाकी सारी स्टेटमेंट आप लोगों को यहाँ पर पता है। मैंने सारे ग्रोथ रेट के बारे में डिटेल में आप लोगों को यहाँ पर बता दिया है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं एग्जाम में। मैच करने का भी क्वेश्चन अगर बात करें यहाँ पर कौन कौन से आर्टिकल में क्या क्या मैच कर रहे हैं, तो ये तो मैंने आप लोगों को डिटेल में बता ही दिया यहाँ पर, इसको तो लेकर आप लोगों को कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। जैसे आप लोग देखते हैं तो इसको मैच कर कर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, और पीडीएफ जब आप लोग डाउनलोड करेंगे तो उसके अंदर आप लोगों को इसका आंसर भी मिल जाएगा आसानी से, ठीक है। तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देखते हैं फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स शेड्यूल के बारे में, ये 2015 में क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो किसका प्रोटेक्ट करता है इंटरेस्ट ये बोला गया है, तो प्रोटेक्ट करता है इंटरेस्ट शेड्यूल ट्राइब के बारे में, ठीक है। स्टेट की बाउंड्री, पंचायत और वो सब चीजें तो कुछ नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने एग्जाम में बड़ा ही पिद्दी सा क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया गया। तो आप लोग बोलोगे इससे ज्यादा तो हम लोगों ने पढ़ लिया, हम पढ़ा देंगे तुमको, ठीक है, तो वो वाली बातें हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो टॉपिक जो है इसके अंदर मैंने दो टॉपिक आप लोगों के कवर करा दिए। एक तो मुद्दा क्या था, करंट का टॉपिक हो गया, दूसरा ट्राइबल वाला इशू आप लोगों का पूरा कवर करा दिया, वो भी क्वेश्चन के साथ में। तो इस तरीके से टॉपिक को तैयार करना है।
और कई सारी स्लाइड आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा भी डाल देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर ई आर्टिकल की डाल दी है मैंने। तो जब पीडीएफ डाउनलोड करते हो तो आप लोगों को यहाँ पर जैसे कि कमीशन के बारे में डाल दिया, जो भी क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट कराया, तो और भी कई सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें मिल जाती है पीपीटी में। तो पीपीटी बनाने का बेसिक पर्पज यही रहता है ताकि आप लोगों को जब भी एग्जामिनेशन हॉल में बैठो तो रिविजन करने में आप लोगों को आसानी रहे। इसको जाकर टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, सारी चीज़ें वहाँ पर इकट्ठी मिल जाती हैं एक जगह आप लोगों को। बच्चा अगर कोई पूछता है तो उसको भी बता दिया करो यार, सारी चीज़ें अपने पास ही रखनी होती है। फीडबैक जरूर देना, कैसा लगा ये डिस्कशन, कैसा लगा ये आर्टिकल, लाइक या डिसलाइक कर कर बता सकते हैं। दो आर्टिकल विद क्वेश्चन पूरा डिटेल में कवर कर दिए तो टॉपिक कवर हो गए बाकायदा आप लोगों के पॉलिटी के, ऐसे आप लोग बोल सकते हैं। ठीक है, कोई भी डाउट हो बताना जरूर। दोस्तों कई बार ये शब्द हम लोग सुनते हैं, ये जानवर अपना एरिया छोड़कर हमारे एरिया में घुसा है। और अभी रिसेंटली ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल रही हैं कश्मीर के अंदर में, वहाँ पर जो हिमालयन ब्राउन बियर है वो बेसिकली कश्मीर के गाँव में घूमता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं उसके एरिया में हम लोग घुस गए हैं, ऐसा सीधा सीधा बोल सकते हैं। जो चीज़ उसको अपने एरिया में मिला करती थी वो वहाँ पर मिलना स्टार्ट नहीं हो रही है, अब वहाँ पर इसकी वजह से दिक्कतें यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रही है। बात किसके बारे में की जा रही है? बात की जा रही है हिमालयन ब्राउन बियर के बारे में। तो ये जो भालू आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसके बारे में यहाँ पर मैं कुछ बातें आप लोगों से डिस्कस करूंगा जो कि बेसिक्स है, जिसके बारे में आप लोगों को पता भी होना चाहिए और यहाँ से क्वेश्चन भी आप लोगों के बनते हैं। तो कुछ बातें हम लोग डिस्कस करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले यहाँ पर अगर बात करें हिमालयन ब्राउन बियर जो है वो एक तरीके की सब स्पीसीज है जो हाई एल्टीट्यूड में पाई जाती है। और ये ऐसा है बेसिकली आप लोगों को इंडिया, पाकिस्तान और इसी के साथ में जो बेसिकली भूटान वाला एरिया है, यहाँ पर आप लोगों को ये प्रजाति पाती हुई नजर आएगी। इसके ऊपर आप लोगों को ये बहुत ही मोटे मोटे फर है, क्योंकि आप लोगों को पता है ठंडे इलाके में पाया जाता है, तो इसकी जिंदगी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए ये फर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ये ओमनी वायरस यानी कि आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक तरीके से सब कुछ पचता है, आ जाइए भाई साहब जो मिलेगा वही खा लेंगे। ये ओमनीवरस आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसका मतलब है कि सब कुछ जो मिलेगा वही खा लेंगे भाई साहब, कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। और इसी के साथ में रातों को जगने वाला प्राणी है ये, तो अपने शिकार को रातों को ये बेसिकली एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं उस पर अटैक करता है। आज के डेट में ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, यानी कि जानवर और इंसानों के बीच में झड़प। तो यहाँ पर इसे भी एक इसी पैटर्न में आप लोगों को चीज़ें नजर आएंगी। वो क्यों होता है? क्योंकि उनके घर छीन लिए जाते हैं, उनका शिकार किया जाता है, ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम निकल कर आती है जिसकी वजह से यहाँ पर ये आज की डेट में ये जो ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है ये आप लोगों के सामने यहाँ पर नजर आता है। और देखिए ये ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, ये ऐसा नहीं भालू के बारे में बस बातें कर रहा हूँ, आप लोगों को हाथी के बारे में बात करेंगे तो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि उनको अपना शिकार नहीं मिल पाता, उनको अपना चारा नहीं मिल पाता है, इसकी वजह से फिर उनको दिक्कतें झेलनी पड़ती हैं। आज की डेट में तीन तरीके की लिस्ट होती है, जैसे आईयूसीएन की होती है, सीआईटीएस की होती है और तीसरी होती है इंडियन वाइल्ड लाइफ जो प्रोटेक्शन एक्ट के तहत में हम लोग बात करते हैं। इसमें यह देखा जाता है किसी जानवर को कहां पर बेसिकली रखा गया है।
और किस तरीके से उसकी ज़िंदगी जो है जो यहाँ पर चल रही है आज के डेट में, कहाँ पर हम लोग उसको काउंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले होती है International Union for Conservation of Nature, इसमें इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा गया है। तो यहाँ से आप लोग क्या देखने को मिलता है, यानी कि हम लोगों ने इस जानवर की ज़िंदगी जो है वो दर बत्तर बना रखी है, ठीक है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर कहीं ना कहीं एक तरीके से हमको इसके बारे में सोचना पड़ेगा। तो ब्राउन बियर, जिसको साइंटिफिक नेम याद रखिएगा, UPSC आप लोगों से क्वेश्चन देखा होगा आप लोगों ने, साइंटिफिक नेम भी बड़ी जल्दी पूछती है। तो साइंटिफिक नेम है यहाँ पर उर्सस आर्कटस, ठीक है। तो ये इसका साइंटिफिक नेम आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर एक तरीके से ब्राउन बियर जो बेसिकली यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। तो उसके बारे में याद रखिएगा। तो आईयूसीएन की क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो ब्राउन बियर है वो लिस्टेड है एज ए लीस्ट कंसर्न, ठीक है। CITES के बारे में अगर बात की जाए तो इसकी फुल फॉर्म भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ये पता होगा तो आसानी से समझ पाएंगे। इसको बोलता है convention on international trade in endangered species wild flora and fauna. तो इसका मतलब यहाँ पर भी आप लोगों को ये बेसिकली अपेंडिक्स वन में है और जहां पर अपेंडिक्स वन में रखा गया है तो यहाँ पर इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने की जरूरत है। पॉपुलेशन जैसे मैंने बताया यहाँ पर भूटान, चाइना, मैक्सिको, मंगोलिया ऐसे ऐसी जगह आप लोगों को देखने को मिलेगी। इनमें अपेंडिक्स टू में रखा गया है, यानी कि कहीं पर आप लोगों को अपेंडिक्स वन और कहीं पर अपेंडिक्स टू का मतलब होता है कहीं पर इनकी संख्या ठीक है और कहीं पर इनकी संख्या जो है वो कम है। Indian wild life protection act में शेड्यूल वन में रखा गया है, तो यहाँ पर ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने की जरूरत है क्योंकि इनकी खस्ता हालत हो रखी है, इसीलिए यहाँ पर गांव में घुसे हुए ये आप लोगों को नजर आएंगे। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आप लोग इनके बारे में समझ सकते हैं। क्वेश्चन आप लोगों के सामने जो वर्ड है यहाँ पर रोडोड्रेन, ठीक है, तो रोडोड्रेन, तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर किससे रिलेटेड है यहाँ पर, ये टर्टल, स्नेक, बटरफ्लाई या फिर प्लांट, तो क्या बोलेंगे इसको आप लोग ये बताओ, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, ये है कमला कस्तूरी। कमला कस्तूरी जो है वो एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी, सिंगर, इकोनॉमिस्ट, इन्वायरमेंटलिस्ट या फिर पॉलिटिशियन, आप लोगों को ये बताना है। तो देखता हूँ कौन आंसर देता है। नेक्स्ट बात की जा रही है, ये मैंने डिस्कस किया था आप लोगों से, स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेट करने के लिए <coughs> कौन सा एक्ट है, Security and Exchange Board of India, Security Contract Regulation Act 1956, Company Act या फिर all of the above. Answer बताइए आप लोग। Which part of the Indian Constitution declare the ideal welfare of the state, ये क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा चुका है ऑलरेडी, ठीक है। Directive principle of state policy, fundamental right, preamble या फिर सेवन शेड्यूल, देखता हूँ कौन से आंसर देता है। बात की जा रही है थुल के बारे में, ठीक है, T H U double L, Thul, Thul, ठीक है, थुल थुल नहीं बोलते कई बार, तो थुल थुल डांस जो है ये एक तरीके से और सिंगिंग स्टाइल जो है वो किस राज्य से रिलेटेड है, उड़ीसा, केरला, गुजरात या फिर ये अरुणाचल प्रदेश। सही आंसर क्या है आप लोगों को बताना है। ये सी सेट का क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कर कर एक बार आप लोगों को आंसर देना है, इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। तब तक हम लोग यहाँ पर बात करते हैं एक लेक के बारे में, जिस लेक का नाम है उलसुर। उलसुर लेक कहाँ पर है, ये कर्नाटक के अंदर आप लोगों को देखने को मिल रही है। एग्जैक्ट लोकेशन है आप लोगों के सामने, basically one of the biggest lake है बेंगलुरु के अंदर में। यहाँ पर ये ये लगभग 50 हेक्टेयर और इसी के साथ में कई सारे और भी जो एरिया में फैली हुई है, ठीक है।
अगर बात करें तो यहाँ पर विलेज जो है बेंगलुरु के अंदर में, तो यहाँ पर एक तरीके से have been gifted to the Kempegowda by the Vijayanagar emperor, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो उल्सूर लेक जो है वो बनाई गई थी यहाँ पर कैम्पेगौड़ा के जो प्रेसिडेंसर थे, ठीक है, तो उनके द्वारा। और ओनली सर्वाइविंग ये लेक है जो कि बनाई गई थी यहाँ पर बेसिकली इस पर्टिकुलर एरिया में, जिसको यहाँ पर गौड़ा किंग्स, ठीक है, तो यहाँ पर बेंगलुरु के अंदर में, तो यहाँ पर ओनली ऐसी सर्वाइविंग टैंक आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं। तो ये एक तरीके से इंपॉर्टेंट है, लेक वगैरह पूछ ली जाती हैं और अगर आप लोग इसके बारे में याद रखेंगे तो कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो एग्जैक्ट लोकेशन भी आप लोगों के सामने आ गई, तो इसके बारे में याद रख सकते हैं, ठीक है। कन्फ्यूजन होगा तो बताना, ओके। पहला क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसका आंसर है डी, यानी कि ये प्लांट है। दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या है, याद रखिएगा ये एक इन्वायरमेंटलिस्ट थी, ठीक है, रिसेंटली अभी हमारे बीच में <coughs> नहीं रही, तो क्वेश्चन भी आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा सकता है इनके बारे में, क्योंकि रीज़न क्या है, इनके द्वारा बहुत सारे कंपेन चलाए गए पेड़ लगाने के लिए, और इसी के साथ में पीआईएल भी यहाँ पर गई कि किस तरीके से जो है कई सारी चीज़ों को यहाँ पर ठीक करने की बात इनके द्वारा की गई तमिलनाडु के अंदर में, ताकि चीज़ें जो है सुधारी जा सके। कावेरी को सेव करने के लिए भी कंपेन चलाया गया, ठीक है, और इसी के साथ में इन्वायरमेंटल सोसाइटी चेन्नई के अंदर उसके फाउंडर भी थे, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं, अगर क्वेश्चन पूछे आप लोगों से तो कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ओके। नेक्स्ट बात की जा रही है स्टॉक एक्सचेंज के बारे में, तो सारे के सारे कानून हैं यहाँ पर, इनके बारे में याद रखना। मैंने डिस्कस किया था आर्टिकल वेलफेयर स्टेट के बारे में, directive principle of DPS, directive principle of state policy, जिसको आप लोग डीपीएसपी बोलते हो। पार्ट फोर में आप लोगों को देखने को मिलती है, आर्टिकल छत्तीस से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक आप लोगों के सामने है, और ये किस कंट्री से हम लोगों ने ली है ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। उसका नाम आई से बनता है <laughs> अब तो बता दोगे, ठीक है। ये एक्ट करते हैं इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ताकि स्टेट जो है वो अपना काम ढंग से करता रहे, तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन भी इनको बोला जाता है, ठीक है। कौन से राज्य का यहाँ पर, ये है केरला का, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली थुलुल जो नृत्य या फिर ये जो डांस है यहाँ पर, ये केरला से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो काफ़ी फेमस डांस आप लोगों को यहाँ पर ये नजर आता है, ठीक है। तो इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, बाकी तो अपना क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का जो है ये वाला, इसका आंसर डी है, ठीक है, थर्टी टू, ओके। आप लोगों का ये हो गया। आइए अब बात करेंगे किसके बारे में, वोकेबलरी के बारे में, एक एक पॉइंट देखेंगे ढंग से, ओके। पांच नए शब्द जो आप लोग की डिक्शनरी में ऐड होने जा रहे हैं आज, ये आप लोगों के सामने आने वाले हैं। आंसर राइटिंग में, इंग्लिश स्पीकिंग में, NDA, CDS, एसएससी बैंकिंग के अंदर तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर एंटोनिम, सिनोनिम्स आप लोगों से पूछे जाते हैं, और अच्छे से आप लोग अगर इनके ऊपर सेंटेंस फॉर्म करोगे तो लंबे समय तक आप लोग याद भी रख पाओगे। पांचों शब्द में से जो पहला शब्द है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, सुनने में काफ़ी डिफरेंट लगता है, लुल, एल यू डबल एल। तो ये शांत काल बोला गया है, यानी कि किसी भी इंसान को अगर आप लोग भ्रम भ्रामक तरीके से शांति फील कराना, उसको अच्छा महसूस कराना, एक तरीके से वो इरिटेट हो रहा है पर फिर भी उसको शांत करा देना, शांत करना, शांत कराना, तो एक तरीके से ये रहेगा लुल, ठीक है। तो यानी कि अच्छी चीज़ें अगर देखा जाए तो इसके अपोजिट होगा कि चीज़ों को बढ़ा देना बहुत ज़्यादा है, और वो चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो आगे से लुल या फिर चुल, जो दो शब्द होते हैं <laughs> चुल क्या है वो आप लोग बताना, लुल मैंने बता दिया, ठीक है।
इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट शब्द है और फीलिंग के साथ में कनेक्टेड है यहाँ पर, इसको बोलते हैं रेमिनिशिएंट, यानी कि यादें ताजा करना। एक तरीके से आप लोग बोलते हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ आप लोग जैसे कि कॉलेज छोड़कर आ गए, ठीक है, तो किसी चीज़ को देखकर आप लोगों को याद आ गया यहाँ पर बैठकर अपना ना मजे किया करते थे, पार्टी किया करते थे, तो वाली चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इन्हें कहने का मतलब यह है कि यादों को ताज़ा करना, बेसिकली आप लोग रेमिनिशिएंट शब्द यूज कर सकते हैं। ये शब्द अक्सर आप लोगों ने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, जिसको बोलते हैं सब्जुगेट। सब्जुगेट मतलब किसी चीज़ को अपने अधीन करना, अपने कंट्रोल में लेना, तो ये सब्जुगेट होता है। एक तरीके से किसी को अपने डोमिनेशन में लेकर आना, किसी को कॉन्कर करना, एक तरीके से अपने कंट्रोल में लेना, डिफीट करना, क्रश करना, खत्म कर देना। और इसके अगर बात करें तो अपोजिट लिबरेट हो जाएगा, इनके से छोड़ना जिंदगी। कई बार ना एक तरीके से शांति में जिंदगी जी जाए तो उसको एक तरीके से जिंदगी अच्छे से व्यतीत करने वाली बात आती है। फिर एक शब्द आप लोगों ने कई बार सुना होगा क्रेडिबल, ये इंफॉर्मेशन काफी क्रेडिबल है, तो उसी से रिलेटेड है यहाँ पर क्रेडुलस, यानी कि भरोसेमंद, तो यानी कि ऐसी चीज जिसके ऊपर विश्वास किया जा सके, ठीक है, तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर आप लोग एक तरीके से रिलाई कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से एक इसको यहाँ पर एक विश्वास करने वाली थिंग है यहाँ पर ये, तो क्रेडुलस शब्द आप लोगों के सामने है यहाँ पर ये शब्द है यहाँ पर इसका ना, इसका शब्द का जो ये है प्लमेंट, यानी कि एक तरीके से गिरना, और वो भी हाई स्पीड से गिरना, यानी कि नीचे डिक्लाइन हो जाना किसी चीज का, तेज गति से सीधा नीचे गिरना, ये प्लोमेंट वर्ड आप लोग यूज कर सकते हैं। जैसे ना कई बार टेस्ट लगा रहे हैं, स्कोर काफी तेजी से नीचे गिरता चला गया, ऐसे आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो ये एक शब्द है जो कि काफी इंटरेस्टिंग है ये भी अपने आप में। तो टोटल वैसे तो पांच शब्द आप लोग बोल सकते हैं, पर लेकिन पांच नहीं है, बहुत सारे शब्द और भी हैं। अगर चाहो तो इनके ऊपर आप लोग सेंटेंस फॉर्मेशन कर सकते हो और इनको सेंटेंस में यूज भी कर सकते हो किसी के सामने। अगर बोलोगे तो सामने वाला ही बोलेगा वाह क्या इंग्लिश बोल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग अपनी इंग्लिश को भी इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे से इनको एंजॉय करिएगा, कोई भी डाउट हो तो बताना, फिर उसको दूर किया जाएगा। तो कैसा लगा आज का ये डिस्कशन? मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर रियलिटी में एंजॉय किया है तो फीडबैक जरूर देना, लाइक डिसलाइक कर कर, कमेंट कर कर या फिर शेयर कर कर आप लोग इसको बता सकते हैं। अच्छे से एंजॉय किया करो यार, दिन आप लोगों के हाथ में पूरा पड़ा रहता है। स्टार्टिंग में अपना दिन शानदार तरीके से अगर स्टार्ट करोगे तो पूरा दिन अच्छे जाने की संभावनाएं रहती हैं। ये संभावनाएं आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ानी है। लेक्चर को रिकॉल किया करो और बताया करो कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगी। एक ऐसी चीज़ जो आज की डेट में लेक्चर के साथ में कम से कम ये तो लेकर जाना ही जाना है, वो कौन सी चीज़ होगी। फीडबैक जरूर देना। फीडबैक का मतलब होता है कि लेक्चर कैसा लगा, तो पाँच में से कितने मार्क्स आप लोग दोगे, और अपने कल कितना अचीवमेंट किया आप लोगों ने उसमें भी आप लोग बता सकते हो पाँच में से कितने मार्क्स अपने आप को आप लोग दोगे। पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाती है और ये सारे लिंक आप लोगों को किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, वीडियो के नीचे भी आप लोगों को मिल जाते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, सारे लिंक मिल जाते हैं। मेरे साथ में कनेक्ट हो सकते हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर पर, सारे Veer तालियान के नाम से डायरेक्ट भी जाकर आप लोग सर्च कर सकते हैं, या फिर प्राइवेटली कुछ मैसेज करना है तो वो भी आप लोग यहाँ पर इंस्टाग्राम या फिर StudY Lover Veer at the rate Gmail dot com पर आप लोग सेंड कर सकते हैं मुझे।
आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलीथीन और प्लास्टिक बैग वगैरह बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। तो मौज लो, रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।